ये कहानी है दो पक्के दोस्तों की। ये है Vasu, उम्र दस साल। छोटा सा ये गांव इस लड़के के लिए नया है। इसे ऐसी बारिश में इतनी मुश्किलों का सामना करके नए स्कूल जाना पड़ रहा है। और ये है Abhi, अमीर घर का ये प्यारा सा लड़का बड़े Dilwala है।
बैठना।
ये कौशिक ये है।
Hi.
Hi.
Good morning sir.
Good morning बच्चों, बैठ जाओ बैठ जाओ।
ये हमारे सर तो सो गए।
Vasu.
चुप रहो।
ये है स्कूल का डॉन सत्या, जिससे सारा स्कूल डरता है।
हाय बेटा।
Hi daddy. Bye Vasu.
Bye Abhi.
Hello मैं ठीक हूँ, बैठो।
hello, कैसे हैं सर?
बाय बेटा।
अंकल को बाय कहो।
Bye uncle.
Okay
bye.
Bye bye.
Akhila.
Present madam.
Vasu. Vasu.
Present madam.
Abhi.
Absent madam.
तुम्हारा चेहरा क्यों उतरा है?
क्योंकि आज अभी स्कूल नहीं आया।
दोस्ती के रिश्ते से बड़ा कोई रिश्ता नहीं होता। बहुत खूबसूरत होते हैं ऐसे रिश्ते जिन पर कोई हक ना हो।
हेलो सर, आज इसका दोस्त अभी स्कूल नहीं आया तो देखिए कितना उदास हो गया है ये। क्या बात है सर?
ऊपर वाले का दिया सब कुछ है, लेकिन इसकी माँ बचपन में ही चल बसी। इसे अपनी माँ की याद आते ही अपनी माँ की समाधि पर आकर रोने लगता है। आज ही वो मनहूस दिन था जब वो हमें छोड़कर चली गई थी।
अभी चला जा।
यहीं से शुरू होगा एक ऐसा रिश्ता जो दोस्ती की मिसाल बनेगा।
हे मेरे रसगुल्ले, क्या हो गया तुझे?
तू है मिस्टर रोकर और मैं हूँ मिस्टर जोकर। मैंने स्कूल में सबका टिफिन खा लिया, देख मुझे अब क्या हो गया।
आज वाघमारे सर ने क्या किया? <laughs> मेरे होते हुए तो उदास नहीं हो सकता अभी।
आ, खा लो। आ, पसंद आया ना? ओ, क्या हो गया बेटा?
<laughs>
जल्दी चलना वासु, जल्दी।
हाँ, हाँ चल रहा हूँ ना।
डैडी,
सबको तनख्वाह मिल गई ना?
जी सर।
बाय बाय, मैं तो चला।
अरे उधर कहाँ जा रहे हो? मेरे साथ चलोगे ना?
Bye daddy.
Bye बेटा।
आज फर्स्ट टाइम हम साइकिल पे स्कूल के लिए निकले हैं।
तुझे मजा तो आ रहा है ना?
और नहीं तो क्या।
ए बॉल फेंक, जल्दी जल्दी।
अभी जल्दी कर।
अरे लाना, क्या कर रहा है? चल रहे, ऐसे क्या देख रहा है?
वासु पे हाथ उठाया।
हाँ मेरी मर्जी, क्या करेगा तू?
जाने दीजिए ना बहन जी, बच्चे ही तो हैं।
झगड़ा तो मेरे बेटे का और वासु का हुआ था ना, तो इस लड़के को क्या तकलीफ है?
लेकिन आपको क्या तकलीफ है?
क्योंकि ये मेरा बेटा है
और ये मेरा दोस्त है।
अब तू उनके पास क्यों जा रहा है?
फ्रेंड बनोगे?
हम्म
चल ठीक है।
कल रात से इसने ना तो मुझे सोने दिया और ना खुद सो पाया। आप यकीन नहीं करेंगे, सिर्फ एक ही सवाल पूछता रहा कि अभी कहाँ जा रहा है और वापस कब आएगा। इतनी बड़ी स्कूल में एडमिशन मिलना कोई मामूली बात नहीं है सर।
बड़ी जद्दोजहद के बाद इस साल एडमिशन मिला है।
<laughs> अभी अब मन लगाकर पढ़ना, ओके?
हाँ?
All the best.
हाँ अंकल।
हम चलें बेटा?
अभी ये हमारी दोस्ती की निशानी।
वासु ठीक है, हम चलें sir.
Okay,
I miss you Abhi.
Bye बेटा।
बाय अभी।
अब चलो बेटा। क्या हुआ बेटा? अभी
अच्छी पढ़ाई और अच्छी परवरिश के लिए अभी को उसके पिता ने एक बड़ी सी स्कूल में एडमिशन दिलवा दी। दोनों ही एक दूसरे से जुदा होने के गम में थे और तभी अचानक।
नहीं छोड़ूंगा तुझे, तूने मेरे ऑटो को पहले ठोका।
नहीं, तू देखकर नहीं चला रहा था।
नुकसान की भरपाई कौन करेगा?
पहले मेरा कॉलर छोड़।
नहीं छोड़ूंगा।
छोड़ मेरा कॉलर।
दादागिरी करता है मेरे साथ।
तो समझता क्या अपने आप को?
नहीं छोड़ूंगा तुझे।
तेरी गाड़ी को हाथ
तूने मेरी गाड़ी को ठोका। पैसे भर, पैसे भर।
रहे हो? पीछे परेशान है लोग। चलो चलो, तुम भी जाओ।
जाता हूँ साहब। तमाशा कर रखा था।
चलो, क्या भीड़
अच्छा हुआ चले गए। चलो चलो अपने काम पे चलो।
मैं जानता था तुम वापस जरूर आओगे अभी।
इनकी दोस्ती हमेशा सलामत रहे।
क्या सर आप अभी को इतनी बड़ी स्कूल से निकाल कर यहीं ले आए?
वो चाहे कहीं भी पढ़े, मैं चाहता हूँ वो हमेशा खुश रहे। अब उसकी माँ तो वापस नहीं आ सकती ना, लेकिन कम से कम उसे अपने दोस्तों के साथ तो रख सकता हूँ ना। जवानी के दिनों में प्यार की अहमियत होती है, लेकिन जब हम बड़े होते हैं तो जिंदगी अहम हो जाती है। दोस्ती वो खूबसूरत फूल है जिसकी खुशबू कम नहीं बल्कि हमेशा बढ़ती है।
हेलो।
और भाई कब आया तू?
अरे मेरी बात छोड़, तू कब मिल रहा है?
छह बजे।
पक्का? और वो पियक्कड़ आएगा?
उसे मैं ले आऊंगा।
ओह ठीक है, चल बाय।
चल
हाँ कौशिक।
अरे कहाँ है तू?
मैं निकल चुका हूँ, बोल किधर मिलना है?
सुभाष नगर के मोड़ पर सुपरमार्केट के पास।
अरे सुपरमार्केट कब चालू हुआ?
अबे भूल गया क्या? वही मेडिकल शॉप के बाजू वाला।
अरे कौन सा मेडिकल?
अरे हाँ यार, वहाँ एक बार भी है ना।
हाँ, वंदना बार एंड रेस्टोरेंट, ऐसा बोल की।
बार का नाम सुनते ही याद आ गया। चल वहाँ पहुँच के फोन कर, सामने कॉफी शॉप में मुलाकात होगी, ठीक है?
आइला ये थोड़ा डोका लगा कि शाम को छह बजे के बाद कोई दोस्त कॉफी शॉप में मिलते हैं क्या?
<laughs> बहुत शाना है रे तू।
दो पटियाला सोडा मार के और हाँ आइस का टुकड़ा।
बर्फ डाल के।
तुला काय रे?
आ, गन्ने का रस।
पल्पी ऑरेंज पिएगा? अरे फापड़िया, तेरे लिए एक ग्लास मलाई मार के दूध लाऊं क्या?
हाँ। हाँ। <laughs> भाई जल्दी देना।
अरे बावले, कब बड़ा होएगा तू?
हाँ।
अच्छा तूने सभी मेहमानों को कार्ड दिया ना?
आ, हाँ दिया, घर वाले, बाहर वाले, कॉलेज वाले, स्कूल वाले, दूध वाले को भी इनविटेशन दिया।
<laughs> इसका बस चले तो आखा मुंबई को आमंत्रण दे देगा।
ओए, हमें तो दावत पर बुलाया ही नहीं।
अरे बाहर में इनविटेशन कार्ड कौन लाएगा, तेरे को व्हाट्सएप कर दूंगा ना।
देवा, शादी के बाद तो तेरे को बाहर में ही आना पड़ेगा। <laughs> ये देखो उदाहरण बैठा है।
हाँ। अरे अपनी लड़ाई में मुझे बीच में मत लाओ। हाँ
तू कब शादी करेगा भाई?
देखिए, शादीशुदा आदमी जो होता है ना, वो पोल्ट्री फार्म के कोमड़ी के जैसा होता है। कितना भी फड़फड़ा लो, एक दिन तंदूरी बनना ही है। I hate लगना।
अरे मेरी शादी में सबको आना है, जलेबी फाफड़ा मिलेगा।
हम सब तो जरूर आएंगे, लेकिन वासु और अभी के बारे में नहीं कह सकते, तू तो जानता ही है।
जय वीरू की जोड़ी थी, सोचा नहीं था ऐसे दिन आएंगे। तेरी वासु से बात होती है?
क्या कहूँ, दो साल हो गए, फोन पर ही बात होती है।
हम्म, और अभी?
वो तो उसका भी बाप निकला, चार बरस हो गए। हमें ये तो पता है वासु कहाँ है, क्या करता है, मगर अभी कहाँ है, किस हाल में, दिया वाला ठाउक।
हमें उनका पता लगाना पड़ेगा।
अरे कैसे? हमें तो ये भी नहीं पता कि वो किधर है।
<laughs> किधर मतलब क्या है, इसी जहां में होगा।
Hi, how's the coffee?
Hmm.
Hmm?
Abhi, this is Rishika.
Hi.
Hi.
This is Abhi. He owns this coffee shop.
Okay.
Next weekend is okay.
अरे मेरे पास है ना, ये लो। तो हम चलें?
अच्छा था ना? It was really nice.
उस पार्टी में मजा आया।
हम वहाँ कब चलेंगे?
चलो यार, let's go, मैं बोर हो गया हूँ।
Okay.
चलो।
It's getting late, मुझे चलना चाहिए। Bye bye.
I'll call you. Hi, what's up?
बस सोने ही वाला था।
Can we meet? Lake के पास? Hey, अभी।
अच्छी नौकरी, अच्छे दोस्त, रिलैक्स करने के लिए बियर। तुम्हें तो कोई फैमिली टेंशन्स भी नहीं है। इतनी रात को नींद ना आने का मतलब प्यार हो गया?
ऐसी कोई बात नहीं है अभी, मैंने तो कैजुअली मैसेज कर दिया।
रात को बारह बजे कौन कैजुअल मैसेज करता है श्रेया? आखिर बात क्या है?
हमें मिले दो साल हो गए, या शायद ज्यादा। And I think you are perfect. बहुत सोच समझ कर मैंने ये फैसला लिया है, पता नहीं सही है या नहीं। अभी I am in love with you.
जब एक लड़की किसी लड़के से I love you कहती है तो उसके लिए खुशी की बात होती है। But I am sorry Shreya, मेरे दिल में तुम्हारे लिए कोई फीलिंग्स नहीं है। I don't mean to hurt you, but I am being honest.
अब शायद कुछ दिन और साथ ट्रैवल करेंगे तो हम एक दूसरे से कनेक्ट हो पाए।
एक दूसरे से कनेक्ट होने के लिए साथ ट्रैवल करना ज़रूरी नहीं है, वो तो बैकपैक करने से पहले पता चल जाता है। मैं तुम्हें नीचा दिखाने के लिए या फिर अपने आप को ग्रेट साबित करने के लिए नहीं कह रहा, पर मैं ऐसी चीज़ में तुम्हारा टाइम क्यों वेस्ट करूं जो कभी होगी ही नहीं।
क्या ये सच है?
जनरली ये लड़कियों का डायलॉग है, पर तुम्हारी वजह से मैं कह पा रहा हूं। Let's be good friends.
तुम्हें मैं पसंद नहीं हूँ या फिर प्यार पर भरोसा ही नहीं है? I mean, college में कोई तो।
कल सुबह मिलते हैं।
ओए, रुक जा, पकड़ो उसे, छोड़ना नहीं, पकड़ो पकड़ो।
ए, रुक,
अरे रुक, रुक जा,
तेरी तो रुक जा, अभी बताता हूँ तुझे, रुक तो सही।
रुक जा,
अरे रुकता नहीं क्या?
अरे रुक, पकड़ो उसे, ए,
किधर भाग रहा है?
अरे
रुक, रुक जा,
रुक, रुक, अरे रुक,
रुक, ये बचना नहीं चाहिए।
बंडिया, दरवाजा बंद कर।
हम्म हम्म
Welcome to fight class. आज हमारे उस्ताद उस्ताद अभी और उस्ताद Vasu आपको बताएंगे कि फाइटिंग क्या है। तो ये देखो, ढिंचा की एंट्री हो चुकी है अपने उस्ताद अभी और उस्ताद Vasu की। उस्ताद अभी रघु के डोले में डोला डालते हुए, और ये रघु आगे बढ़ा और ये अभी मुंह का काड़ी फेंक के बॉल को मारा और ये रघु के सर पे लगा और इसी के साथ फाइट क्लास शुरू। अरे वाह, लय भारी स्टाइल है रे बाबा उस्ताद अभी का। तो, तो इस तरह उस्ताद अभी अपने हाथ और पैर का इस्तेमाल करते हुए धुलाई कर रहा है। और ये देखो, अरे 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 छोटे अरे मेरे को कहीं को, अरे हो गया ना एक बार छोड़ना।
कमेंट्री कर रहा है
अरे अभी, अरे किधर है तू बचा, अभी एक भी बार कमेंट्री नहीं करेगा।
Good shot.
तेरे को रुकने को बोला था ना, भिड़ने की कोई जरूरत नहीं थी। हुँ?
तेरे दोस्त को क्यों नहीं पूछता? सारी गलती उसी की थी।
दोस्त की गलती गलती नहीं होती। अब तुम दोबारा ऐसी गलती मत करना।
मोंटू, चिंटू, वासु, मधुलता।
इसीलिए कहता था इतनी पढ़ाई मत कर, वरना हमारे साथ ऐश करता।
अरे बगल के सीट में कौन है जानता है क्या? मधुलता ट्वेंटी थ्री एफ।
ओ लड़की।
अच्छा।
अरे तेरे को तो कोई आंटी भी चलेगी।
क्या फर्क पड़ता है, वासु के रिश्ते में हर कोई भाई बहन ही तो है। हाँ।
गाड़ी छूटने वाली।
ओके यार, चलता हूँ।
तू अपना ख्याल रख।
बाय
संभाल के जा,
पहुंच कर फोन करना।
बाय।
चल बाय।
हाँ,
अपना ख्याल रखना।
एक प्रोजेक्ट के सिलसिले में वासु को दो महीनों के लिए दूसरे शहर जाना पड़ा। कहाँ है फाफड़े?
अरे गुप्ता चना भंडार वाला है ना, उसकी बेटी का मुंडन है, वहां आया हूँ। अरे नाई को मैं ही लेकर आया हूँ भाई।
अबे थेपले, तेरे फंक्शन में जाने से या ना जाने से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। चल फोन रख, लेक्चरर का चमचा।
हाँ सर, ओके सर, और कुछ लगेगा आपको?
यार सत्या कहाँ है तू इस?
The customer you are trying to reach वो सावा पैग मारने में मौजूद है, इसलिए प्लीज कॉल अगेन टुमारो। आप जिस व्यक्ति को संपर्क कर रहे हो वो इस वक्त सावा पैग में मौजूद है, कृपया कल सुबह ट्राई कीजिए।
अरे जानो, तुम्हारा फोन बज रहा है।
अरे ना यार,
जाओ ना, फोन तो उठा लो। क्या कर रहे हो, जाओ।
Oh my God, ginger, यहाँ आओ।
तेरी तो ए,
बेबी तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं ना?
चल निकल निकल।
It's okay, मैं एक्चुअली
रुक जाओ, मैं आती हूँ। नहीं सॉरी, अचानक ब्रेक लग गया। इसे कुछ हुआ तो नहीं?
हाँ ठीक है।
He's so cute.
Driver रख लो।
मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, सोचा नहीं था ऐसा कुछ होगा। I am really sorry.
गाड़ी चलाना आता नहीं, दिखता भी नहीं। मेरा क्या है, मैं तो इंसान हूँ, जीऊं या मरूं क्या फर्क पड़ता है।
अरे तुम्हारा तो खून बह रहा है।
छोटा सा घाव है, ठीक हो जाए।
क्या कह रहे हो? आओ मेरे साथ।
लेकिन
एक पत्नी ने अपने बॉयफ्रेंड की मदद से अपने अय्याश पति को मार डाला। छी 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 छी।
सुनिए भाई साहब, यहाँ पर डॉक्टर हैं?
अंदर।
ओके डॉक्टर साहब नमस्ते।
<laughs> आइए आइए, क्या हुआ?
आ,
बाइक से गिर गया डॉक्टर।
No problem.
क्या नो प्रॉब्लम?
<laughs> नर्स,
उसको बुखार आया और बाजू वाले हॉस्पिटल में गई है।
<laughs> One minute.
देखो, मुझे इतनी जल्दी मरने का कोई शौक नहीं। आज तक किसी को I love you भी नहीं बोला, मुझे यहां क्यों लाई हो?
अब चलो प्लीज।
ये क्या कर रही हो तुम? हेलो, एक मिनट, कुछ हो गया तो?
घबराने की जरूरत नहीं। I am a house surgeon.
ओह, मुझे छोड़कर कुत्ते के पास गई तो सोचा तुम जानवरों की डॉक्टर हो, इंसानों की ही हो।
Tincture,
Hmm.
cotton,
<laughs>
bandage,
अरे ऊपर रखेला ले लो ना।
ओह,
scissor,
ओह,
Monocef.
इसने लाइफ में पहली बार नाम सुने है।
<laughs> मैं अक्सर पिछवाड़े पे इंजेक्शन देता हूँ, जिससे सब बिल्कुल ठीक हो जाते हैं।
ये लो।
अब तुम जाओ, कल इंजेक्शन ले लेना।
Thanks. Doctor fees?
अरे नहीं नहीं नहीं, फीस की जरूरत नहीं है, मैंने तुम्हें तकलीफ पहुंचाई, प्लीज भी मत प्लीज।
No no नहीं नहीं, मैं देता हूँ ना डॉक्टर, प्लीज आप।
अरे किस बात की फीस दे रहे हो साहब? इसने ऐसा क्या काम किया है? डॉक्टर साहब बिना काम के एक रुपया नहीं लेते हैं। इनका रेपुटेशन इतू साहब भी खराब नहीं है। मैम साहब आप आप जाइए, और साहब आप भी जाइए प्लीज। <clears throat> आपने एकदम सही बोला ना सर?
तेरी तो।
असली जानवरों का डॉक्टर तो वो है।
सॉरी,
It's okay,
अपना ख्याल रखना, बाय।
तुम भी। एक्सक्यूज मी, घर जाने के बाद मुझे तुम्हारी याद आएगी, फिर सोचूंगा काश पहले पूछ लिया होता। क्या तुम अपना नाम बताओगी?
माया।
अभी।
Good night.
Good night.
नाम के साथ साथ उसकी कुंडली भी पूछ लेता तो लगे हाथ साथ फेरे भी लगवा देते। डेट पे बुला लेना चाहिए था। I am so and so, what do you do, how do you do, और सीधा कॉफी पे बुला लेता। अभी हो गई ना फुर।
हम्म वैसे एक बात तो क्लियर है, हम सब अपने शहर में दिन रात मटर गश्ती करते रहते हैं, लेकिन हम में से किसी ने उसे कभी नहीं देखा।
हम्म,
मतलब वो
मतलब तुम्हें बीमार करने वाली लड़की इस शहर में नहीं रहती है, है ना?
क्या बोल रहा है साई?
हाँ।
बिल्कुल सही बोल रहा है। आजा। उस लड़की की वजह से तेरा एक्सीडेंट हुआ है।
हम्म
सोने का सिक्का नहीं मिला है जो खुश हो रहा है। तीन दिन से लगातार उसका ही गाना गा रहा है।
हाँ?
हम्म, पक्का कोई लोचा है।
ठीक है, आज के बाद उसके बारे में बात नहीं करूंगा।
हम्म
ओके?
आइला, अरे ये तो सेम टू सेम मेरी वाली फीलिंग है। हर दिन सुबह उठकर मैं बोलता हूँ कि आज से दारू नहीं पीना, लेकिन शाम को छह बजने के बाद ऐसी घंटी बजती है कि खंबा कब खत्म होता है पता ही नहीं चलता। इसका भी यही हाल है।
हाय,
हाय।
ये हाय मेरे लिए है।
वही एक्सीडेंट वाली लड़की है ना?
हम्म,
अभी तो बोला आज के बाद उसके साथ बात नहीं करूंगा, तो?
अरे गपना फाफड़ा, गिटार बजाने दे।
हाँ बजा भाई। हम्म,
अब कैसे हो?
बहुत खुश हूँ, तीन दिनों से सोया नहीं हूँ। दिल में एक ही ख्याल है।
तुम्हारा मतलब?
अब मेरा मतलब कि ये दर्द कब कम होगा। आज सुबह से काफी अच्छा लग रहा है,
ओके, मुझे तुमसे दोबारा मिलने की उम्मीद नहीं थी।
मगर मुझे अच्छा लगा कि हम दोनों मिले।
आ, मेरा मतलब एक डॉक्टर को हमेशा पेशेंट के बारे में जानना चाहिए।
अच्छा ये बात है। Ice cream?
Sure.
हम्म।
हम्म, हम्म, वाह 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 वाह।
खाओ ना।
हम्म, हम्म।
ये लो।
प्रिया, जैसे तुम ये आइसक्रीम पिघला पिघला के मुझे खिला रही हो, मैं भी पिघल चुका हूँ।
हम्म।
I love you Priya.
मुझे भी तुम बहुत पसंद हो।
मैं अब और इंतजार नहीं कर सकता। हम्म?
भाई कैसे किया?
हैंडसम होने से कुछ नहीं होता, टैलेंट भी होना चाहिए।
अबे तेरी तो।
अरे लड़की पट्टी नहीं तो जल गई क्या?
आपके लिए क्या लाऊं सर?
मेरे लिए Belgium dark chocolate, ऊपर से थोड़ा नट्स और चॉकलेट डाल देना।
okay sir, ठीक है सर।
और तुम?
अब कुछ भी मंगा लो।
तुम्हारी पसंद मुझे क्या पता।
ठीक है। बटरस्कॉच।
जी मैम।
तो कहाँ रहती हो?
यही नज़दीक गर्ल्स हॉस्टल। बस कुछ दिन पहले ही मैं यहाँ आई हूँ। अच्छा हॉस्टल है। और तुम?
यहीं रहता हूँ। इंजीनियरिंग के फाइनल एग्जाम्स दिए, रिजल्ट्स का वेट कर रहा हूँ।
मुझे तो ऐसा नहीं लग रहा कि तुम रिजल्ट्स का इंतजार कर रहे हो। क्या सच में इंजीनियर बनना चाहते हो?
ऐसा क्यों लगा?
दरअसल तुम्हारी शक्ल देख के मैं थोड़ी कंफ्यूज हो गई। मेरे कहने का मतलब यह है कि तुम पढ़ाई में इंटरेस्टेड होने के बजाय किसी और चीज़ में इंटरेस्टेड लगते हो। तुम्हारा एम्बिशन कुछ और ही है। लेकिन तुम गिटार बजा लेते हो ये सोचा नहीं था। तुम म्यूजिक के इतने दीवाने हो।
मैंने जो बजाया वो पसंद नहीं है।
नहीं नहीं नहीं, it was nice.
मुझे म्यूजिक पसंद है। ये नहीं कहूँगा कि म्यूजिक मेरा फ्यूचर, मेरी ज़िंदगी, मेरा पैशन है, पर जो भी हो फ्यूचर में म्यूजिक ज़रूर होगा। It will always be a part of my life. और माया को?
माया?
हाँ, हमारी उम्र इतनी नहीं है कि एक दूसरे को आप कहें। बिना फॉर्मेलिटीज़ के बात करेंगे तो अच्छा होगा। सो, आज से तुम मेरे लिए डॉक्टर नहीं माया हो। बहुत प्यारा नाम है माया। तुम्हें म्यूजिक पसंद है?
सर। एक्सक्यूज मी, मैंने बटरस्कॉच मंगाया था, स्ट्रॉबेरी क्यों लाए?
सॉरी मैम, गलती हो गई।
It's okay, no problem.
एक मिनट रुको।
जी सर।
एक सेकंड, इसे लेकर जाओ और मैम ने जो कहा वो लेके आओ। इस बार समझ गए ना?
हाँ, अच्छी तरह से।
प्रॉब्लम क्यों नहीं है? वो मंदिर में प्रसाद बांट रहा है, जो भी देगा ले लोगी। पसंद नहीं है तो एडजस्ट क्यों करना? I am sorry, ऐसा मुझे लगता है।
It's okay. जब जिंदगी से समझौता करने की आदत पड़ जाए तो हम अपनी पसंद के बारे में नहीं सोचते। लेकिन बचपन से ही मैं म्यूज़िक की दीवानी हूँ। म्यूज़िक मुझे इतना पसंद है अभी कि मैं बयान नहीं कर सकती। म्यूज़िक के बिना मेरी ज़िंदगी अधूरी है। दुनिया में ऐसे बहुत से लोग हैं जो अपने सपनों को साकार करना चाहते हैं, मगर हर किसी का सपना हकीकत में नहीं बदलता ना।
ये आपका बटर स्कॉच।
तुमने इंजेक्शन लिया?
हम्म
कल हॉस्पिटल आ जाना, दिन भर में जब भी तुम्हें वक्त मिले। ओके?
हम्म।
हाँ ठीक है, मैं देखती हूँ।
बेटा तुम जल्दी ठीक हो जाओगे, कुछ नहीं होगा तुम्हें।
क्या हुआ इसे?
चाय लेकर जाते वक्त पैर फिसलकर मैं गिर गया था दीदी, और सारे ग्लास टूट गए। मालिक को बड़ा गुस्सा आया और उन्होंने उबलता हुआ पानी मेरे पैरों पर डाल दिया दीदी। आ, दर्द हो रहा है दीदी। मैंने माँ को कहा कि नारियल का तेल लगा लूंगा तो मैं ठीक हो जाऊंगा, है ना माँ? दीदी जल्दी करो, आधे घंटे में दुकान पर नहीं गया तो मालिक मुझे मार देगा।
अब दो दिन यहीं पर लेटे रहोगे।
तो मेरी नौकरी का क्या होगा? माँ, मालिक का फोन है, मुझे डर लग रहा है, आप बात कर लो ना माँ, प्लीज। माँ।
हेलो।
भैया फोन खराब है, स्पीकर ऑन करना पड़ेगा।
अरे कहाँ मर गया तू?
हेलो, तुम्हारे बच्चे हैं?
कौन है बे? दो बच्चे हैं।
दोनों क्या करते हैं?
दोनों बच्चे तालीम ले रहे हैं। क्यों?
एक की पढ़ाई बंद करवा दो और उसे होटल में काम पर रखो।
क्या?
हुँ?
अबे तेरी।
अगर कल से आपका बेटा स्कूल जाएगा तो आपको इतनी फिक्र करने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
नहीं, मैं स्कूल नहीं जाऊंगा भैया, प्लीज। मालिक तो हफ्ते में एक दिन मारता है, मगर स्कूल में तो रोज मार पड़ती है, है ना भैया? ऐसा मम्मी कहती है।
मैंने इसे ये सब इसलिए कहा था क्योंकि हम लोग बहुत गरीब हैं।
टीचर से कहूंगा इसे मारना मत, फिर तो पढ़ेगा ना।
पढ़ूंगा, बिना मार खाए पढ़ूंगा।
वो अगले हफ्ते ज्वाइन करेगा। कोई फॉर्मेलिटीज हो तो पूरी कर दीजिएगा। Thank you.
हे, तुम यहाँ हो?
ये उषा my friend, और ये अभी
हाय
वही रॉकस्टार ना? गेटअप देखकर ही सेट हो गई थी क्या?
माया, कल संडे है ना, तुम्हारा कोई प्लान?
ओह, कल संडे है।
देखा बॉस, इसकी दुनिया हम सबसे अलग है। कोई पार्टी होगी तो बताना, मुझे पार्टीज में एंजॉय करना बहुत पसंद है।
मुझे पार्टीज इतनी पसंद नहीं।
अच्छा, तो तुम्हें क्या क्या पसंद है Rockstar?
I have a music band, हम साथ में चिल करते हैं।
बैंड बजाते हो? मुझे लगा सिर्फ तुम दोनों ही गाते बजाते हो।
उषा कहाँ हो?
हाँ आई। Okay then, bye.
Bye.
माया, अगर कल फ्री हो तो आकर बैंड देख लो, तुम्हें अच्छा लगेगा।
तो ये है मेरे दोस्त, ये सिरी, जॉन,
Hi,
हाय।
हाय।
शशांक और श्रवण।
hello, hi.
hello.
ये माया है, कहा था ना एक लड़की ने गाड़ी से उड़ाया था, यही है।
अच्छा समझ गया।
ओह <laughs>
वाह, दोस्तों से मिलाने का तरीका बड़ा अच्छा है।
अच्छा बताओ, तुम्हें सिर्फ म्यूजिक सुनना पसंद है या?
हाँ, गाना भी पसंद है। मैंने गीता सुब्रमण्यम जी के यहाँ गाने की तालीम ली थी।
मैं सिर्फ ऐसी लड़कियों को जानता हूँ जो पार्टीज में जाती हैं। लाइफ में पहली बार तुम जैसी लड़की से मिल रहा हूँ। You want to sing?
आ, नहीं, आज नहीं, शायद फिर कभी। आ, मुझे चलना चाहिए, बहुत वक्त हो गया। ये जगह बहुत खूबसूरत है।
Thanks. जब भी मन करे आ जाना।
हम्म, बाय।
बाय।
मुझे वो जगह इतनी पसंद आई, दिल किया वहीं रुक जाऊं। आज के बाद जब भी थोड़ी फुर्सत मिलेगी या मेरा दिल करेगा, मैं वहाँ ज़रूर जाऊंगी। हेलो, हाँ डैडी,
हेलो।
मैं फ़ोन करने ही वाला था, सोचा तो कहीं बिजी होगा।
अबे मैं बिजी था इसलिए फ़ोन नहीं किया, या खुद ही कहीं बिजी था?
ए
चल लड़की का नाम बोल।
ओह, तो साई ने तुझे भी बता दिया?
अबे फाफड़े के पेट में कोई बात रहती है क्या? चल बता।
वो सिर्फ दोस्त है।
मुझे प्यार की बू आ रही है।
हे, सच में ऐसा कुछ नहीं है, होता तो सबसे पहले तुझे ही बताता। वो सब छोड़, वहां पर सब कैसा है?
हाँ यार सब ठीक तो है, पर तू साथ में नहीं है ना तो कुछ भी अच्छा नहीं लगता।
ए वासु, आजा यार।
हाँ आ रहा आ रहा हूँ। चल यार अब रखता हूँ वरना रो दूंगा।
ठीक है।
क्या हम मिल सकते हैं?
हाय।
सॉरी, इस वक्त तुम्हें यहाँ बुलाना पड़ा।
ज़रूरत टाइम देखकर नहीं आती। बोलो क्या हुआ?
मेरे डैडी का फ़ोन था, वो कल यहाँ आ रहे हैं। अगर वो हमारे बारे में जान गए तो मुझे वापस लेकर चले जाएंगे। मुझे बहुत फिक्र हो रही है, क्या करूँ कुछ समझ नहीं आ रहा मुझे।
इतनी जल्दी उन्हें हमारे बारे में बताने की ज़रूरत क्या थी?
अरे नहीं, असल में मैं कार के बारे में बात कर रही थी।
ये कार है या कोई टूटा हुआ खिलौना? <laughs> मतलब काफी पुराना मॉडल है ना?
मेरे डैडी की खरीदी हुई ये सबसे पहली कार है।
तुम्हारे डैड का तो पता नहीं, पर कंपनी की बेची हुई फर्स्ट कार जरूर है।
प्लीज अभी मैं कार को इस हालत में डैड को नहीं दिखा सकती, कुछ करो ना।
हे, मैं क्या करूंगा? अगर ऑनलाइन सर्च करूं तो भी इसके सिर्फ फोटोज ही मिलेंगे, स्पेयर पार्ट मिलना मुश्किल है। इस खटारा का कुछ नहीं होगा।
इतना प्यार से समझाने की कोशिश कर रही हूँ फिर भी नहीं समझ रहे।
हाँ,
टेंशन मत लो सिस्टर, यहाँ टॉपिक कुछ और है, प्लीज।
तो बदल दो।
तुम्हें और कुछ काम नहीं था मेरे गाड़ी के सामने आने के सिवा? ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है।
मेरी वजह से? हम्म, इसे ठीक करना है।
पीछे वाला शीशा भी।
हम्म। हे, क्या डिजाइन है, स्पाइडर।
अरे नहीं नहीं, अब तो सब बर्बाद हो गया।
तुम ये खटारा चलाती कैसे हो माया? इसे तो भंगार में भी कोई नहीं लेगा।
सारी प्रॉब्लम सिर्फ एक्सटीरियर में है, इंटीरियर कंडीशन बिल्कुल परफेक्ट है। संभल कर।
कार को या खुद को?
डैडी, मैं बस एक मिनट में आई।
हम्म।
तुम कहाँ हो?
On the way.
Please जल्दी आ जाओ, डैडी आ गए हैं।
तुम्हारे माता पिता क्या करते हैं?
वो हर घंटे मुझे फोन करके पूछते हैं तुम क्या कर रही हो बेटा।
हम्म।
मॉम ब्यूटी पार्लर चलाती हैं और डैड हाउस हस्बैंड हैं।
बस पांच मिनट में पहुंच रहा हूँ।
ओके ओके ओके, जल्दी आ जाओ।
ओहो, बहुत तलब लग रही है, क्या करूं? कहाँ रख दिया मैंने? Thank you uncle. ये लाइटर बर्थडे में कैंडल जलाने के लिए है।
पर मोमबत्ती कहाँ है?
बर्थडे आया कहाँ है?
हाँ? माया, देखो रूम ठीक ठाक है, लेकिन रूममेट अच्छी नहीं है।
हम्म
मेरी राय में उससे दोस्ती मत करना।
हम्म
हुँ? मुझे उसका स्वभाव पसंद नहीं आया। हम्म।
गाड़ी तो ठीक है, मगर पीछे।
अब क्या होगा? डैडी, दरअसल ये
पापा से इतना प्यार है? हम्म, ये गाड़ी को अच्छा मेंटेन किया तुमने, बिल्कुल ब्रांड न्यू लग रही है। हम्म, तो पढ़ाई कैसी चल रही तुम्हारी? लगता है तुम ज़हनी तौर से यहां नहीं हो। एंट्रेंस एग्जाम की फिक्र है क्या? फिक्र मत करो माया, तुम अव्वल नंबर से पास होगी, तुमसे बेहतर कोई नहीं। मगर तुम्हारी माँ को फजूल में फिक्र हो रही कि तुम्हारा दाखिला होगा या नहीं। मगर मैंने समझाया कि फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं, अव्वल नंबर से पास होगी वो। सही कहा ना मैंने?
Yes daddy.
हम्म, अब किस ख्याल में हो बेटा? है?
तुम आ रही हो?
नहीं।
आज कोकिला ताई इतनी शांत क्यों है? क्या बात है, अपने रॉकस्टार से मिलने नहीं गई?
आ रही हूँ।
तो आ जाओ।
Sorry, I am not sure.
तुम ठीक तो हो? अब एक बार तो मिल लो।
क्या बात है माया, कभी कहती हो मिलना है, कभी कहती हो नहीं। इतना कंफ्यूजन क्यों है? मन करे तो आ जाओ वरना मत आओ, सिंपल।
तुम्हें तो हर चीज सिंपल लगती है क्योंकि तुम तो अपनी मर्जी की जिंदगी जी रहे हो। सबका नसीब तुम्हारे जैसा नहीं होता। अगर तुम मेरी जगह होते ना तो पता चलता।
हे, बिना प्रॉब्लम बताए बिजली की तरह बरस क्यों रही हो?
तो क्या बर्फ बन जाऊं? पता है, मेरे पैदा होने के वक्त मेरा नाम रखने से पहले ही मेरे घर वालों ने नाम के आगे डॉक्टर फिक्स कर दिया। बचपन में पहला निवाला खिलाते वक्त सबने खाने के साथ साथ स्टेथोस्कोप भी रख दिया। और मेरा नसीब तो देखो, दूसरा कुछ पकड़ने के अलावा मैंने सीधा स्टेथोस्कोप ही पकड़ लिया। मेरा तो नसीब ही खराब है। घर में तो सब डॉक्टर और इंजीनियर ही है ना।
बॉस
हम्म
जरा बॉल देना प्लीज। Thank you.
हम्म
हम्म, वो तो उनका नसीब अच्छा है कि सचिन तेंदुलकर और सानिया मिर्जा मेरे घर पैदा नहीं हुए, वरना सचिन को इंजीनियर और सानिया मिर्जा को डॉक्टर बनाते मेरे परिवार वाले। ये मजाक नहीं है। उनकी तो यही ख्वाहिश है कि मैं पेशेंट का हाथ पकड़ूं और उनका हाल जानूं। मगर मेरी ख्वाहिश ये है कि मैं एक सिंगर बनूं और अपने हाथों में माइक पकड़कर गाने गाऊं। अभी मेरे कहने का ये मतलब नहीं कि मेरे घर वाले मेरी ज़िंदगी के बारे में गलत सोचते हैं, लेकिन क्या मैं अपनी ज़िंदगी अपने मुताबिक नहीं जी सकती? कभी कभी मैं अपने आप को कोसती हूँ, लेकिन अब पहले जैसा नहीं, थोड़ा फ़र्क है। आज के पहले जब भी ऐसी नौबत आई तो मैं खुद ही सोचती रहती, अपने आप को कसूरवार मानती और खामोश हो जाती। लेकिन आज मैं खुश हूँ, ये सारी बातें तुमसे शेयर जो कर पा रही हूँ। मेरा और म्यूज़िक का दूर दूर तक कोई नाता नहीं अभी। जाने दो।
आओ।
पर कहाँ? अभी अभी सुनो तो, ये मुझे कहाँ लाए हो?
मैं सिर्फ छह साल का था माया, जब माँ गुजर गई। तब यह भी नहीं पता था कि मरना क्या होता है। सोचता था बहुत रोऊंगा तो माँ वापस आ जाएगी। जब मन उदास होता यहां आकर रो लेता। तब वो मेरी जिंदगी में आया और हमारी इतनी दोस्ती भी नहीं थी। मेरा दर्द समझने की उसकी उम्र ही नहीं थी, बस एक दोस्त था। पर जब मैं माँ के गम में था तब वो फरिश्ता बनकर आया और मेरा हाथ थामकर उस गम से बाहर निकाला।
मुझे लगा इस गम से निकल ही नहीं पाऊंगा, पर मैं तो काफी आसानी से निकल गया। लाइफ की किसी भी सिचुएशन को उससे कंपेयर करूं तो सब सिंपल लगता है। तुम्हारी भी कुछ यही हालत है। डॉक्टर को चौबीसों घंटे काम करने की जरूरत नहीं, बस आठ घंटे देने हैं, उतने काफी हैं। अपने सपनों को पूरा करो। Life's all about balancing Maya. क्या कहा था तुमने? I hate myself. <laughs> हम अपने आप से प्यार नहीं करेंगे तो कोई हमसे प्यार नहीं करेगा माया। पर सब सचिन और सानिया की तरह लकी नहीं हो सकते। एक बार गा के तो देखो, पता तो चले सुर है या शोर है।
क्या शोर? क्या मतलब है तुम्हारा? जब तुम मुझे बाथरूम में गाते हुए सुनोगे तब पता चलेगा मेरा टैलेंट क्या है।
तो तुम्हारा टैलेंट देखने के लिए मुझे तुम्हारे बाथरूम में आना पड़ेगा।
प्यार क्या इसे ही कहते हैं?
तो फिर शुरू हो गई। दोस्त है मेरा, इसलिए इतनी क्लोज हूँ।
तुम उससे इतनी क्लोज हो, ये प्यार नहीं तो क्या है? उसने प्रपोज कर दिया तो?
वो कोई ऐरा गैरा नहीं है, समझदार लड़का है।
एक बात बतानी थी, मुझे उससे प्यार हो गया। माया, नेक्स्ट वीक मैं जो कॉन्सर्ट परफॉर्म कर रहा हूँ उसमें तुम गाओगी।
शुक्रिया अभी। क्या ये बियर खत्म होने से पहले कुछ सवाल पूछूं?
बियर विद अभी? हाँ पूछो।
तुम्हें अपने दोस्तों की कौन सी बात अच्छी नहीं लगती?
जब सबको चढ़ जाती है और मुझे नहीं चढ़ती तो मुझे उनका टॉर्चर सहना पड़ता है।
और उनकी कौन सी बात पसंद है?
जब किसी को नहीं चढ़ती, सिर्फ मुझे चढ़ती है और वो मेरा टॉर्चर सहते हैं।
फ्रेंड और बेस्ट फ्रेंड में क्या फर्क है?
फ्रेंड वो होता है जो हमारी बीती कहानियां सुनता है। बेस्ट फ्रेंड उन कहानियों का हिस्सा होता है। अगर हम हॉस्पिटल में एडमिट है तो हमारा फ्रेंड हमसे पूछेगा कि अब तुम्हारी तबीयत कैसी है। बेस्ट फ्रेंड पूछेगा नर्स कैसी है। <laughs>
अभी आज तुम बहुत फॉर्म में लग रहे हो।
ये तो बियर का कमाल है।
दोस्ती और प्यार में क्या फर्क होता है?
बेस्ट फ्रेंड वो होता है जो हर वक्त साथ देता है, पर जब किसी के बिना जी नहीं सकते वो हमारा प्यार होता है।
आ, आ, जो तुमसे प्यार करता है तुम उससे क्या उम्मीद करोगे?
रोना।
क्या कहा?
रोना। हम दूसरों के लिए हंसने की, गुस्सा होने की एक्टिंग कर सकते हैं, रोने की एक्टिंग नहीं कर सकते। अगर कोई हमारे लिए रो रहा है तो वो दुनिया में सबसे ज्यादा बस हमसे ही प्यार करता है।
क्या तुमने कभी किसी के लिए आंसू बहाए हैं?
आज तक मौका ही नहीं मिला।
Don't worry, बहुत जल्दी ख्वाहिश पूरी होगी। अब तुम मेरी जिंदगी का हिस्सा बन गए हो। It means a lot. Family को कन्विंस कर पाऊंगी या फिर डॉक्टर बनकर जिंदगी गुजारूंगी पता नहीं। कल चाहे मेरे नसीब में जो भी लिखा हो, मगर म्यूजिक नहीं छोड़ूंगी। चलो अभी रिहर्सल करते हैं।
उस दिन पहली बार ऐसा लगा कि माया दिल ही दिल में मुझसे प्यार करने लगी है, और यही खुशखबरी लेकर मैं Vasu के घर पहुंचा।
हाँ मैंने तो कहा। आओ अभी आओ, Vasu नहीं है तो हमसे तो मिल सकते हो ना।
कहाँ है वो? <laughs> Thanks Ramya.
आ गए बेटा?
हाँ अंकल।
हाय।
कहाँ है बे?
अरे अरे
अचानक कैसे आ गया? मुझे बोल देता स्टेशन आ जाता।
हाँ यार प्रोजेक्ट खत्म हो गया तो आना पड़ा। आ, ये माया है, माया ये अभी है मेरा जिगरी दोस्त।
Vasu जरा नीचे तो आओ, मामा जी घर जा रहे हैं।
हम लोग जरा अभी आते हैं। ए चल ना चल।
जी लड़की बहुत अच्छी है आपकी, बहुत अच्छी। हाँ
बड़ी देर लगा दी बेटा, अब घर चले।
आ गई माया? ठीक है जी, इजाजत दीजिए। नमस्कार।
नमस्ते।
नमस्ते जी।
चलिए नमस्ते।
नमस्ते
जी। नमस्ते।
बहुत जल्द इसे नौकरी मिल जाएगी। अगर ये पहले ही मान जाता तो मुझे इतनी तकलीफ नहीं उठानी पड़ती। सही कहा ना?
क्या दादी, आपको और कोई काम नहीं है क्या?
मेरी उम्र का तो लिहाज कर लेना था। आ? <laughs> सिर्फ शादी के इंतजार में हूँ अब।
यार कहानी पूरी फिल्मी है। पिछले साल हमारा परिवार एक शादी में गया था, माया के भाई की। कहने को तो हम सब फैमिली फ्रेंड्स हैं, पर काफ़ी सालों से बातचीत बंद थी। एक गलतफहमी की वजह से हमारे रिश्तों में कड़वाहट आ गई थी। पर इस बार दादी ने रोना धोना मचाकर सबको एक कर दिया। सारी कड़वाहट मिठास में बदल गई और सब फिर से मिलने जुलने लगे। जहां तक माया की बात है, उससे कभी ज़्यादा मुलाकात नहीं हुई, पर न जाने क्यों वो मुझे अच्छी लगने लगी। दिल ही दिल में मैं उससे बहुत प्यार करने लगा, पर यह बात माया को अब तक पता नहीं है। और वो कहते हैं ना कि सच्चे प्यार की हमेशा जीत होती है। मेरा परिवार भी उसे ही बहू बनाना चाहता है। अब बस देरी है तो सिर्फ एक चीज़ की, माया के हाँ की। और मुझे यकीन है वो हाँ ही कहेगी, देख लेना। चल यार, मेरी तो बहुत सुन ली, तू बता तेरे प्यार का क्या हुआ? कौन है वो लड़की और मुझसे कब मिलवा रहा है?
तूने जिस लड़की से मिलवाया था ना, उसी से प्यार करता हूं। ए, तू माया से प्यार करता है ये जानकर मैं चुप रहूं या तुझसे दूर हो जाऊं या कोई ड्रामा करूं, ऐसा मैं बिल्कुल नहीं हूं। मैं तुझसे झूठ नहीं कह सकता। एक खूबसूरत लड़की को दिल ही दिल कोई भी प्यार कर सकता है। वो एक को चुने तो बाकियों का प्यार खत्म नहीं होता। यहां भी वैसा ही है, बस फर्क यह है कि इस मामले में तू मेरा दोस्त है।
तूने कभी माया से कहा कि तू उससे प्यार करता है?
ए, हर बात पहले तुझे ही बताता हूं ना। मैं जानता हूं कि वो मुझे पसंद करती है, मगर प्यार करती है कह नहीं सकता। हम दोनों की सिचुएशन सेम है। अगर हमें उसके मन की बात जाननी है तो हमारे मन की बात बतानी होगी।
तू बोलना क्या चाहता है?
भिड़ जाते हैं। I'll have a cappuccino.
Okay sir.
मेरे लिए भी वही।
Okay.
One cold coffee with whipped cream, ice blended, not crushed.
Okay ma'am.
पता है पूरे रास्ते मॉम डैड सिर्फ तुम्हारी ही बातें कर रहे थे। लड़का अच्छा है, फ्यूचर बहुत ब्राइट है, तुम्हारे लिए तो परफेक्ट है। जैसे दोनों नशे में थे। They are so happy for you Vasu. वैसे मुझे उम्मीद ही नहीं थी कि तुम दोनों दोस्त होगे। दुनिया कितनी छोटी है ना। और बताओ, अचानक से मिलने क्यों बुलाया?
एक हफ्ता या एक महीना, कभी ना कभी तो बताना ही था। बस सोचा नहीं था कि इस तरह बताना पड़ेगा। अगर हम दोनों दोस्त नहीं होते तो ये प्रॉब्लम कभी नहीं होती, मगर दोस्त हैं तो हमारे बीच कोई गलतफहमी नहीं होनी चाहिए। तो
क्या?
हाँ। आ, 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 ए, नहीं।
बोल ना, मैं जाऊं क्या? माया, जब से इसने तुम्हारे भाई की शादी में तुम्हें देखा है, इसका दिल फिसल गया। दिन रात इसका दिल बस तुम्हारा ही नाम जपता रहता है। वैसे तो ये कभी लड़कियों के बारे में बात नहीं करता, पहली बार इसने तुम्हारे बारे में दिल से बात की है। तुम्हें बताने से डरता है, but he loves you a lot. अब तो बता दे यार।
सुना था पर यकीन नहीं था कि प्यार किया नहीं जाता, हो जाता है। और मुझे भी हुआ, परियों से भी सुंदर लड़की से जो मेरे सामने है। इस ज़माने में लोग प्यार से बहुत डरते हैं, कहते हैं कि पहले एक दूसरे को जानेंगे, समझेंगे, उसके बाद फैसला करेंगे कि शादी करनी है या नहीं। पर तुम्हें देखते ही लगा कि तुम ही वो हो जिसके साथ मैं बूढ़ा होना चाहूँगा। इरादा तो घर वालों की मर्जी से शादी करने का था, मगर अब उनके खिलाफ जाकर भी तुमसे शादी करनी पड़ी तो बिल्कुल भी पीछे नहीं हटूंगा। लेकिन मेरे लिए मुझसे ज़्यादा तुम्हारे जज्बात ज़रूरी हैं, इसलिए तुम जो फैसला करोगे मैं उसकी इज्जत करूंगा। अगर ना कहोगी तो जितनी ज़िंदगी है उसे काट ही लूंगा, और हाँ कहोगी तो ज़िंदगी संवार दूंगा।
क्या बात है Vasu, तूने तो चौका मार दिया है? इसने तो अपनी फीलिंग्स नदी की तरह बहा दी। मैंने तो सोचा भी नहीं था कि ये तुमसे इतना प्यार करता है। हमारी दोस्ती से बड़ी दुनिया में और कोई चीज़ नहीं है। जिंदगी में हर चीज़ कैजुअली लेता हूं मैं, इसे सीरियसली ले लिया। और इसके बाद तुम्हें, हम दोनों एक एक्सीडेंट में मिले। दोनों को इत्तेफाक से म्यूजिक पसंद था। पता नहीं इस सफर में कब तुम पर दिल आ गया। मेरे लिए भी ये सब नया है माया। सोचा था इसके लौटते ही तुमसे मिलकर तुम्हें सब बता दूंगा, और देखो इसके सामने ही तुम्हें सब कुछ बता रहा हूं। सोचता था लड़कियों से प्यार करना, उन्हें प्रपोज करना, जीने मरने की कस्में खाना, ये सब टाइम वेस्ट है। पर जब से तुम्हें देखा है माया, जिंदगी भर टाइम वेस्ट कर सकता हूं। जब किसी से प्यार करते हैं तो दिन रात उसकी बातें करते हैं, पर मैं तुमसे इतना प्यार करता हूं माया कि बयां करने के लिए शब्द कम पड़ जाए। I am in love with you. हाँ कहो या ना कहो, मेरा फ्यूचर जो भी हो, you'll always be a part of my life.
Sir coffee.
Maya, तुम्हें इसी वक्त जवाब देने की कोई ज़रूरत नहीं है। Take your own time. जब तुम्हारा मन करे तब कहना। हम इस टॉपिक पर तभी बात करेंगे जब तुम करना चाहोगी, उससे पहले नहीं।
क्या बात है Vasu, आज तो फॉर्म में लग रहा है।
बस यार तेरी दुआ है।
घर से स्क्रिप्ट रट के आया है क्या?
अरे जो बोला दिल से बोला।
मुझे बोल देता, मैं भी तैयारी करके आता। <laughs>
अरे क्या यार, बिल्कुल नहीं याद करके कौन आता है यार?
झूठे।
सच बोल रहा हूँ।
मगर दोनों ने एक साथ क्यों प्रपोज किया?
जब अचानक उन्होंने प्रपोज किया तो मैं कुछ समझ ही नहीं पाई, मगर बाद में मुझे लगा इसमें गलत क्या है। जब उन्हें लगा इस बात से उनकी दोस्ती में दरार पड़ सकती है, इस बात को मद्देनजर रखते हुए उन्होंने अपने दिल के जज्बात जाहिर किए। जो रिस्पेक्ट वो दोनों अपनी फ्रेंडशिप को देते हैं, सच कहूँ तो वही रिस्पेक्ट मैं उनकी मोहब्बत को देना चाहती हूँ। उषा, मुझे चाहने वाले तो बहुत मिलेंगे, मगर मोहब्बत को समझने वाला मिलना बहुत मुश्किल है। उषा, इन चीज़ों में तो दोनों भी बेस्ट हैं।
ये बताओ तुम किससे प्यार करती हो?
यही तो समझने की कोशिश कर रही हूँ।
<clears throat> तुम्हारे लिए माँ ने दिया। क्या बात है माया?
तुम तो मेरे डैडी को जानते ही हो ना Vasu. दो दिन में कॉन्सर्ट है। जब तक उन्हें पता नहीं था कि मैं म्यूजिक ग्रुप में हूँ तब तक कोई प्रॉब्लम ही नहीं थी, मगर अब कॉन्सर्ट परफॉर्मेंस में उन्हें डेफिनेटली पता चल जाएगा। वो कैसे रिएक्ट करेंगे ये सोचकर टेंशन हो रही है। इस टेंशन में मैं ठीक से गा भी नहीं पाऊंगी। ये मेरे सपनों को सच करने का पहला मौका है। <laughs> मेरी सिचुएशन उस इंसान की तरह है जो रेस में फिनिश लाइन के सामने आकर रुक जाता है।
एक minute. Hello uncle, uncle Vasu बोल रहा हूँ।
हाँ कहो Vasu.
अंकल, आज आपकी बेटी ने मुझे ऐसी बात बताई है जो शायद उसने आपसे भी कभी नहीं कही।
ये तो मैं भी सुनना चाहूंगा।
सुर और ताल उसके जीवन का हिस्सा बन चुके हैं, वो गाना चाहती है अंकल।
लेकिन मैंने उसे गाने से रोका नहीं है।
हाँ, पर कभी इजाजत भी तो नहीं दी। उसे आपका साथ चाहिए अंकल।
हम्म।
दो दिन बाद ही उसका कॉन्सर्ट होने वाला है।
अच्छा, जरा माया से बात कराना।
तुम्हारे डैडी हैं, बात करो।
Hello daddy.
माया, जो Vasu कह रहा है वो बिल्कुल सही कह रहा है, उसकी बात में दम है। तुम तो जानती हो मुझे क्रिकेट पसंद है। जब कोई भी क्रिकेट मैच होता है तो मैं बच्चों की तरह टीवी से चिपक के बैठ जाता हूँ। जैसे तुम्हें म्यूजिक पसंद है, मुझे क्रिकेट। मुझे कोई इनकार नहीं। ख्वाब को पूरे करो बेटा।
Thanks dad.
मैं तुम्हारे साथ हूँ।
आज के बाद तुम्हारे मंजिल के बीच कोई रुकावट नहीं आएगी। All the best. Concert में मिलते हैं। बाय।
Guys, tonight I'm going to introduce to you all a beautiful voice who is going to rock you. Ladies and gentlemen, please welcome Maya.
मैं अभी को पसंद करती हूँ। जो वक्त मैंने उसके साथ गुजारा है उसे कभी नहीं भुला पाऊंगी। वो बहुत स्पेशल है, क्योंकि हर एक रिलेशनशिप में कोई ना कोई चाहत तो ज़रूर होती है, मगर अभी के साथ जो मेरा रिलेशनशिप था वो सच में बहुत अच्छा था, पवित्र। अब इस एहसास को मैं प्यार का नाम दूं या शादी के बारे में सोचूं पता नहीं। इस फीलिंग को डिस्टर्ब नहीं करना चाहती। जब भी मैं अभी के साथ थी मुझे कभी नहीं लगा जो हमारे बीच था वो प्यार है, और शादी वो तो बहुत ही अलग है। केयरिंग, सिंसियर, परिवार को खुश रखना, ये सारी चीज़ें मैंने तुम में देखी हैं। मैंने सोच समझ कर ये फैसला लिया है और आज तुमसे कहने आई हूँ Vasu, मैं तुम्ही से शादी करूंगी। हम जल्द ही अपने पेरेंट्स से बात करके शादी कर लेंगे।
यकीन नहीं होता, माया ने मुझे हाँ बोल दिया। माया मेरी होने वाली है। यस, जल्दी से जाके ये बात अभी को बताता हूँ, वो सुनेगा तो पागल हो जाएगा। Maya, I love you Maya.
क्या बात है बे? क्या हुआ?
माया ने हाँ कह दी। मुझे उम्मीद नहीं थी यार। कह रही थी घर वालों से बात भी करेगी, वो मान गई यार। मेरी तो लाइफ बन गई।
थोबड़ा देखो इसका, बल्ब की तरह चमक रहा है। कमीने। मैं भी खुश हूँ। लड़की मिल गई तो दोस्त को भूलना मत। हा?
Cheers! Hip hip hurray!
माफ करना भाइयों, जाना होगा, पार्टी फिर कभी करेंगे।
ए भाई, कहाँ जा रहा है भाई?
हाँ माया, क्या हो गया? बोलो ना।
ओए।
हाँ आ जाऊंगा।
सच में निकल गया?
कैसा ये है, उसके लिए पार्टी रखी और खुद ही चला गया।
क्या बोल रहा है?
अरे लेकिन गलत क्या है?
हाँ
मूवी चले?
हाँ क्या कह रही थी? हाँ कहाँ कहाँ चलना?
क्या रे, उसने तेरा फोन नहीं उठाया?
<laughs> चल चलते हैं।
हाँ वो इंसान कैसे बदल जाते हैं रे।
एक बात हम नहीं समझे बेटा, मेम साहब की बरसी और वासु नहीं।
कैसे भाई लोग? कल माया के पेरेंट्स की वेडिंग एनिवर्सरी थी, मौका अच्छा था तो बात कर ली और सब लोग मान भी गए। इस रिश्ते से सब खुश हैं। क्या हुआ यार, तुम लोग इतना उदास क्यों?
तो बस तुझे माया के पेरेंट्स की शादी की सालगिरह याद थी?
और क्या था?
अरे याद कर भाई, पागल।
ओह सॉरी, अभी दिमाग से निकल गया। तू याद नहीं दिला सकता था?
पहले तो कभी याद नहीं दिलाना पड़ा, तो अब क्यों? सोचा नहीं था तू इतना बदल जाएगा।
बिल्कुल भी याद नहीं रहा, माफ कर दे यार। दिमाग में बस यही था कि माया के पेरेंट्स से बात करने के लिए इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा।
ये बंद कर अपना महाभारत, जैसे इस दुनिया में तू अकेला ही आशिक है।
सतीश, जबान को लगाम दे।
मेरी जबान को लगाम ही नहीं है, मैं उसकी तरह चुप नहीं बैठ सकता। लड़की मिलती दोस्तों को भूल जाने वाला कैसा अजीब इंसान है तू, मेरे को नहीं जमता।
इसकी बात पे ध्यान मत दे, तू जानता है मैं ऐसा नहीं हूँ।
साई तो आ रहा है।
कहाँ जाना है?
छोटी सी बात पर इतना भड़केगा?
छोटी सी बात, आज ही के दिन हम दोस्त बने थे।
अरे शांति रखो भाई, तुम दोनों फिर से शुरू मत हो जाना यार।
अरे चिल करो यार, चिल्ड बियर लाऊं क्या?
हाँ।
अरे लेकर आ, वासु की शादी होने वाली है ना, थोड़ा मौज मस्ती कर लेते हैं। अरे तुझे
हो गया तेरा? अब से एक हफ्ते के लिए सिर्फ तुम लोगों के साथ रहूंगा, उससे नहीं मिलूंगा। अब तो खुश ना?
मैं क्या कह रहा हूं और तू क्या समझ रहा है? माया तेरे लिए जरूरी है, मैं मना नहीं कर रहा, मगर हम बचपन से तेरे साथ हैं। तू तो बदल गया है, हम नहीं बदल सकते।
क्या मतलब?
जैसा तू पहले था अब वैसा नहीं है, और यही सच्चाई है। तू मान या मत मान।
अरे जाने दे भाई।
क्यों जाने दो? तू मेरी जगह होता तो पता चलता।
हाँ।
अरे मैं भी तो वही बोल रहा हूँ, तू मेरी जगह होता तो पता चलता। अरे मैं उससे प्यार करता हूँ, शादी करने वाला हूँ, उसके साथ थोड़ा वक्त बिता लिया तो क्या गलत किया? जब तुम्हारी लाइफ में कोई लड़की आएगी ना तब पता चलेगा, तुम्हारी भी यही हालत होगी।
मुझे लगा था दोस्ती से बढ़कर दुनिया में कुछ नहीं होता, पर तू कह रहा है कि दोस्ती तब तक रहेगी जब तक कोई लड़की नहीं आती, यही ना?
प्रैक्टिकल बात कर यार, हर चीज की लिमिट होती है। कोई दूसरों को उसकी लाइफ कैसी जीनी चाहिए ये नहीं बता सकता। सबकी अपनी लाइफ होती है। ये मेरी लाइफ है, इसे जैसे चाहूं वैसे जीऊंगा।
अगर तू अपनी लाइफ जी रहा है, मैं भी अपनी लाइफ जी लूं।
अभी? अरे
उस दिन पहली बार Vasu से इतना नाराज हुआ कि उसकी शक्ल भी देखने का मन नहीं किया।
इतने सालों बाद ऐसा लगने लगा है कि मैं बिल्कुल अकेला हूं।
हाँ यार, मजा आ गया।
दोस्त की कमी महसूस हो रही है।
काय को बुलाया?
उसका दिल दुखा के मैंने अच्छा नहीं किया। चलो उससे बात करते हैं।
चला गया वो।
क्या चला गया? कहाँ चला गया?
मालूम नहीं है भाई, उसके पापा ने कहा वो हमेशा के लिए यहाँ से चला गया।
हाँ? ऐसे कैसे जा सकता है? उससे माफी मांगने के बावजूद राई का पहाड़ बना दिया। दोस्ती के नाम पर बड़ी बड़ी बातें करता था। सच में दोस्ती का मतलब जानता तो ऐसा बिल्कुल नहीं करता।
अरे ऐसा नहीं है रे।
बिल्कुल ऐसा ही है। जब मन करे आएगा, जब मन करे चला जाएगा। सब कुछ क्या सिर्फ उसी की मर्जी से होगा? भाड़ में जाए, मुझे फर्क नहीं पड़ता।
हे Abhi, I am good, चलता हूँ।
Hey man, how are you?
रम्या,
भैया आप और यहाँ?
चार साल से यहीं हूँ। ये मेरा कॉफी शॉप है। पर तुम यहाँ कब आई?
आ, बस तीन महीने हुए हैं। इंडिया से फैशन डिजाइनिंग का कोर्स किया था और यहाँ इंटर्नशिप कर रही हूँ।
ओह गुड।
इतने साल आपको हमारी याद भी नहीं आई? ऐसा क्या हुआ भैया, आपने हमें फोन तक नहीं किया?
अंकल आंटी कैसे हैं?
वो ठीक है, कल शादी का इनविटेशन देने साई भैया घर आए थे, मॉम ने फोन पर बताया।
Vasu कैसा है? और माया?
आपने एक बार भी हमारा हालचाल पूछने के लिए फोन क्यों नहीं किया भैया? उनकी शादी कुछ ही दिनों में होने वाली थी और अचानक माया का माया को खोकर हर कोई सदमे में था। और भैया Vasu उस गम को आज तक नहीं भुला पाया है।
मैं उसकी आवाज सुनने के लिए तरस रहा था।
हेलो, हेलो, कौन?
O T P बताओ।
Six one four two five four.
Next.
Nine four five two one five.
तीसरा बताओ।
फोन आ गया।
Hello
Hello hello Maggie, आवाज आ रही है?
hello
अरे घचर घचर हो रहा है।
अभी सही है?
आप शादी करेंगी?
मैडम।
नहीं मतलब शादी कराती है?
हाँ हाँ बिल्कुल।
मेरी आवाज आ रही है? हेलो। अरे बकरी कहाँ बोल रही है? हेलो।
हाँ फरमाइए।
आ, कहीं आपके फोन में पानी तो नहीं घुस गया था?
थोड़ा बहुत। क्या आप पहुंच गए?
हाँ पहुंच गया।
ओके।
कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना?
<laughs> मेरे होते कोई प्रॉब्लम हो ही नहीं सकती। आप मजे कीजिए, बाकी मुझ पर छोड़ दीजिए। क्या सोच रही हो कृतिका?
मैडम, सारे क्रेडिट कार्ड स्वाइप हो चुके हैं और बैंक में अठन्नी भी नहीं बची है। उधार के पैसे भी खत्म हो चुके हैं और अगर हम ऐसे ही खर्च करते रहे तो कंगाल फटे हाल हो जाएंगे मैम।
तुम्हारे कहने का मतलब क्या है? अरे वाह,
इतना रिस्क जो ले रहे हैं, अगर कुछ गड़बड़ हो गई तो?
रिस्क के बारे में मत सोच, पैसे कमाने के बारे में सोच। तुम्हें पहले ही कह दिया, मैं एम डी हूँ और तुम हो मेरी एम्प्लॉय। हम्म बता भी क्या खा रहे हैं?
हम्म डोसा
हम्म, कैसे?
हाथ से अ, चटनी के साथ।
हम्म वो भी एक टाइप की। थोड़ा दिमाग लगा कृतिका, आज के जमाने में दस लोगों में शादी निपटती है और ये है अजूबा, दस दिन तक शादी करेगा। सोच कितना पैसे वाला होगा। और हम इस रईस ज़ादे से बार बार पैसे मांगते रहे, सोच कितनी घटिया हरकत करेंगे हम। उसे लगेगा हम भिखारी हैं। अगर हम स्टेटस बरकरार रखेंगे तो हमारे क्लाइंट्स की लिस्ट बहुत लंबी हो जाएगी। फिर यही डोसा हम टमाटर की चटनी, पुदीने की चटनी, नारियल की चटनी, बटर और खजूर की चटनी के साथ खाएंगे। मजा आएगा ना?
इतनी चटनी के अलावा क्या मुझे दो डोसा मिल सकता है?
हाँ, तू कितनी भुक्खड़ है यार, इतना मत खा, ये खत्म कर और चल। हाँ। um, चार बोतल वोडका से हमारा काम बन जाएगा। एक क्रेट बियर दे दीजिए।
इतना स्टॉक किस लिए?
अरे लड़कों के दोस्तों के लिए। खाने में तो वो कॉम्प्रोमाइज कर लेंगे, लेकिन पीने में पीने में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करता। अगर अभी स्टॉक लेके नहीं जाएंगे तो आधी रात को फोन करके दिमाग खराब करेंगे कि शराब कहाँ है। तब कहाँ से लाएगी? Business mind.
हम्म
ग्यारह हजार पांच सौ।
हम्म हाँ ये लो। हाँ, आजकल मर्द तो चेहरा देखना ही पसंद नहीं करते।
हम्म ये हर मर्द का दर्द है। हेलो, साई ने आपका नंबर दिया था, कहाँ है आप लोग?
हम तो यही हैं।
अरे कहाँ?
मुझे कोई भी पहचान लेता है, मैं सबसे खूबसूरत इंसान हूँ।
चुप कर बे।
हेलो, कहाँ हो?
खूबसूरत, यहाँ पर हूँ, ये देखो यहाँ।
हाय।
It's a crazy, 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 crazy feeling. It's a crazy, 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 crazy feeling. It's a crazy, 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 crazy feeling.
बाजू हट, दारू देवा।
It's a crazy, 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 crazy feeling.
मैं अभी तुम्हारे ही बारे में सोच रहा था और साक्षात तुम्हारे ही दर्शन हो गए। हाँ।
आते वक्त स्टॉक खरीद लिया था।
जाते वक्त हम पियेंगे।
नहीं नहीं, गाड़ी में पीना मना है।
हाँ?
हम्म।
चलो चलते हैं।
ये ऐसा ही है, चलो।
हम्म।
अरे welcome, आओ आओ। अरे क्लीन शेव आना चाहिए ना, शादी है।
इसको
Hi, meet my friends Vasu, Satya, Kaushik.
Hi.
ऐसा लगता है ये लड़कियों में इंटरेस्टेड नहीं है।
लगता है इस मर्द का दर्द कुछ अलग ही है।
हम्म।
और मेरे दूल्हे राजा, अब बजेगा बाजा।
ये भी कोई पूछने की बात है। वो तो शादी के बाद दोनों एक दूसरे का बाजा बजाते ही रहेंगे। <laughs> यही तो होता है। ऊपर पहाड़ पे अच्छी जगह है, वहाँ सात पेड़ लाइन में जाएंगे, समझे ना।
जाएंगे ना, ओ, अरे आ गया आ गया हीरो आ गया
हीरो। अरे वाह तो आ गया,
भाई एकदम चकाचक हो गया तू तो।
कैसा है?
दाढ़ी के बिना अच्छा लग रहा है, वापस कॉलेज जा सकता है।
Vasu को जाकर मिलता हूँ।
सॉरी यार, तुझे उसका बर्ताव पता है, उसका गरम दिमाग।
तू क्यों सेंटी हो रहा है फाफड़े? चार साल हो गए उससे दूर होकर। वो दोस्त ही क्या जो आते ही गले लगा ले। हमें गुस्सा सब पर नहीं आता यार, उन्हीं पर आता है जिनसे सबसे ज्यादा प्यार होता है। यार इतने सालों बाद आ रहा हूँ, गला सूख रहा है, कुछ पिलाओ यार। <laughs> क्या यार सत्या, तूने दारू छोड़ दी क्या?
अरे शादी तो की है ना।
सारी रात पार्टी करेंगे सुबह चार बजे तक।
ये कैसी जगह है?
पार्टी तो यही है।
सतीश कहाँ है?
सतीश वहां।
ये सब क्या है बे?
पार्टी है इसलिए थोड़ा ही एक्स्ट्रा मेकअप करके आया हूं, लेकिन इधर तो कुछ और ही चल रहा है।
अबे ये गा रही है या रो रही है? क्या थकेली पार्टी है। फाफड़े को कुछ बोला क्यों नहीं?
अरे बोला था मैंने, तो कहने लगी कि लड़की वाले पुराने ख्यालात के हैं, जैसे उसकी माँ कोई सती है और उसका बाप कोई साधु रहा है। <laughs> चमाइला पीने के पहले ही उतर
ओ यार, हमारी नई भाभी।
और ये बुढ़ाऊ कौन है?
दादाजी है, उसकी आखिरी ख्वाहिश होगी शादी देखने की।
हाँ जो ने।
आजकल शादी फैशन बन गई है।
आप क्या लेंगे साहब जी?
जहर ले क्या?
वो तो मैं भी ढूंढ रहा हूँ साहब जी, आपके पास है तो मुझे दे दो। हो तो देना साहब।
खुल जा, पैर दे टक्के खुल। ओ, ए, हे, ओफो, तेरी तो कहाँ अटक गया है? Hi, if you don't mind, मेरे को घर छोड़ दोगे?
अरे तूने तो पार्टी में एकदम हंगामा मचा दिया, मजा आ गया रे।
शुक्रिया शुक्रिया।
कोई बात नहीं।
कल जब तू Vasu को विश करने गया था उसने तुझे अवॉइड किया। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बदलते नहीं, बनावटी और ढोंगी कहीं का। तू बिल्कुल मत झुकना।
मैंने थोड़ी ढील क्या दे दी, तूने फिर से औकात दिखा दी। अगर वो अपनी बुराई खुद भी करे तो भी मैं यकीन नहीं करूंगा। तू भी मेरा दोस्त है इसीलिए मैं चुप हूं, वरना इस बात के लिए तेरा मुंह तोड़ देता।
यार सॉरी अभी।
देख, कॉलेज फ्रेंड का साथ मैक्सिमम एग्जाम के लास्ट क्वेश्चन पेपर तक होता है। ऑफिस फ्रेंड का साथ शाम चार बजे घर जाने तक होता है, पर बचपन के दोस्त का साथ आखिरी सांस तक होता है। अगर ये बात तेरी समझ में नहीं आती तो तेरा कोई बचपन का दोस्त नहीं है, या फिर तेरी उम्र बढ़ गई है पर अकल बच्चे से कम है। हम एंजॉय करने आए हैं, एंजॉय करो, ओके?
ओए, तू Vasu है ना? मैं मैगी हूँ, वेरी कॉन्फिडेंट एंड बिल्कुल बिंदास। <laughs> बस बस बस, यही है मेरा आशियाना। हम्म ये इसकी तो thank you.
तुम ठीक हो ना?
हाँ Vasu, thank you so much यार, तू कमाल का बंदा है। हाँ तू ना गड्डी लेके चला जा, कल मैं तुझसे ले लूँगी। Okay bye, thank you.
तू कर क्या रहा है बे?
योगा देख रहा हूँ भाई, रोज रात को सुबह का अलार्म लगाता हूँ और योगा देख के सो जाता हूँ।
तो योगा कर, देख मत। नींद खराब कर दी बेवकूफ।
अरे यार,
कल रघु तेरी बुराई कर रहा था तो अभी उस पर वही तक गया।
उसने तो वार्निंग देकर छोड़ दिया। अगर मैं वहां होता और किसी ने अभी के बारे में कुछ बोला होता तो वहीं उसकी टांगें तोड़ देता।
अगर इतनी फिक्र है तो बात क्यों नहीं करते? मॉर्निंग। आज नहीं तो कल बात तो करेगा ही, टाइम वेस्ट कर रहा है।
पैर दे टक्के खुल। हाँ, मामला कुछ गड़बड़ तो नहीं हो जाएगा?
मैम आजकल के लड़के तो व्हाट्सएप पे ही पीछे पड़ जाते हैं और आपने तो पप्पी दे डाली। हाय हाय। हाँ, स्माइल देना, हाय कहना, बाय कहना, ये सब तो ठीक है, मगर इस पप्पी के बाद वो झप्पी देना चाहेगा, मंगलसूत्र खरीद लेगा। सुहागरात के लिए तैयार हो जाओ। चलो
नहीं यार कृतिका,
अब आइए ना मैम।
इसीलिए कहते हैं दारू ज्यादा नहीं पीनी चाहिए।
तो कम पीना चाहिए था। वो सामने ही है, जाइए।
हाँ ठीक है,
कृतिका जा गड्डी लेकर आ।
पप्पी आपने दी और गड्डी मैं लेकर आऊं? मुझसे नहीं होगा। हाँ।
कोई बात नहीं यार, एक हफ्ते में वापस आ जाऊंगा। बाय।
हाय।
हाय। अब ये तुम्हारी गाड़ी की चाबी।
शुक्रिया। सॉरी, कल रात को मैं कुछ ज़्यादा ही नशे में थी यार, पता ही नहीं चला कि मैं घर कैसे पहुंची और मैं कब सोने चली गई, है ना?
ऐसा होता है।
Vasu,
हाँ?
आ, कल रात जाने से पहले क्या मैंने तुम्हें पप्पी दी थी? हाँ, एक्चुअली यार मैं नशे में चूर हो गई थी और आ, शायद तुम होश में थे, तुम समझ रहे हो ना। मैं ये ये वैसे था जैसे एक बेस्ट फ्रेंड अपने फ्रेंड को झप्पी देता है और मैंने पप्पी दे दी। वैसे मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था, पर मुझे ना थोड़ा बहुत पप्पी देने का शौक है। अब, अब मैं कैसे समझाऊं ये तो आ, कल रात हमारे बीच जो हुआ मुझे लगा Vasu नहीं वैशाली है।
कोई बात नहीं, मैं तो कुछ ही सेकंड्स में वो बात भूल चुका था। बस वहां रुककर ये देख रहा था कि तुम घर पहुंची या नहीं। कम पिया करो।
ऐसी चीजें बच्चे पीते हैं। अबे बड़ा हो जा।
हाँ, कोई बात नहीं। अरे सत्या तेरी कोई जाने मन थी ना, क्या हुआ उसका?
वो इसे यूज करके भाग गई।
अरे कोई और मिल गया होगा।
ऐसा कुछ नहीं हुआ। एक दिन उसने मुझे अपने डैड से बात करने के लिए बुलाया।
Veg salad, broccoli corn salad, garden green salad और तुम?
आ, रहने दो अंकल, मैं पीते वक्त कुछ नहीं खाता, लेकिन पीने के बाद हम हैदराबादी बिरयानी खाएंगे। ओके? अच्छा सुन, चार लार्ज विस्की नहीं पांच लार्ज विस्की सोडा के साथ और बर्फ का गोल गोल टुकड़ा। ओके लेके आ।
तुम पीते हो?
अरे दबा के। कमाल है, रानी ने आपको बोला नहीं? एक्चुअली पहली बार हम दोनों एक पार्टी में मिले थे, तो रानी को देखते ही मेरे को एकदम नशा चढ़ गया। उस दिन हमने बहुत पी और दारू पीने के बाद।
इस नमूने से शादी कैंसिल।
डैडी, डैडी,
मैंने कुछ गलत बोला क्या?
तू सिर्फ दारू पी।
अरे वो कहावत है ना, अंधा घोड़ा शादी करने दौड़ा। वो कहावत इसी के लिए बनी है। कितने सालों बाद हम साथ में बैठे हैं। मेरी शादी में तुम सब आए हो, उसके लिए शुक्रिया यार।
मिस्टर साई, आपसे बात करनी है।
हाँ? हाँ आ रहा हूँ। अरे भाई लोग तुम भी आओ ना।
अरे तू जाना।
अरे बोल दिया तो बोल दिया, आओ ना यार।
आ, तुम लोग जाओ, मैं एक फोन करके आता हूँ।
हाँ ठीक है।
पता नहीं अब ये क्या बोलेगी, तुम चलो यार।
एक्चुअली मैंने इसलिए बुलाया कि दो दिन में एंगेजमेंट है, तो हमने कुछ तैयारियां की हैं, तो आप देख लीजिए।
हाँ। हाँ। ठीक है, कोई बात नहीं।
अरे दुल्हन की क्या जरूरत, मेरी फ्रेंड है ना, जा तू कर ले।
दुल्हन किधर है?
मैडम अगर मैंने इन कपड़ों में रिहर्सल कर ली ना तो यूट्यूब में मेरा वीडियो वायरल हो जाएगा। आप ही जाइए।
मैं?
मैडम रिहर्सल करेंगी, आइए
आप मेरे साथ चलिए।
अबे देख
क्या यार, अब मैं उस पर कैसे बैठूंगी?
अरे एकदम सिंपल है, बस अब बैठेगा, रिहर्सल अपने आप हो जाएगी।
तू भी ना।
अरे तू तो मेरे बारे में जानता है ना, बचपन में जायंट व्हील पर से गिरा था, एक महीना हॉस्पिटल में था। नहीं रे बाबा, मेरे को नहीं जाने का। नहीं नहीं, मेरे को बख्श दो।
जा, जा।
ए भाई एक मिनट आना।
क्या हुआ?
अरे आना भाई।
I'll just call you back.
अरे इंपॉर्टेंट काम है, आजा यहाँ बैठ जा। हाँ तू दूल्हा, ये दुल्हन, तुम दोनों की सगाई है, ठीक है? अरे नकली रिहर्सल करो ना यार।
सटक गया क्या फाफड़े?
क्यों भाग रहे हो? ये तो सिर्फ रिहर्सल है। मुझे नहीं शर्मा रही तो तुम क्यों इतना शर्मा रहे हो?
हाँ। हाँ।
Best of luck.
हाँ बराबर। ओके
ठीक है चलो शुरू करो।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। वो देख,
अरे वाह,
ऊपर देख, कबूतर उड़ रहा है।
छा गई यार, छा गई। अरे नीचे तो देखो।
प्लीज रोको, please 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 please. Oh God, oh God, oh no.
It's okay.
अरे रिंग पहनाओ, रिंग पहनाओ।
<laughs> हाँ मस्त जने
कल तेरे को भी ऐसा ही करना है।
ओहो मजा आ गया
खर्चा किया है भाई।
भाई, ऐसा ही मैंने यूपी में
अरे वाह,
अच्छा अच्छा
देखा था, मजा आ गया।
मैडम आ गई। आप तो छा गई मैम, रिहर्सल परफेक्ट थी। कहाँ खो गई आप?
हम्म
कहीं आपने सच में तो रिंग नहीं पहना दी?
हम्म
इसीलिए बारह बजे हैं। कल रात पार्टी के बाद किसी को पप्पी दे दी, अब रिंग पहनाकर आधी शादी पक्की कर दी।
कृतिका,
रात को नशे में झप्पियां दे दी, पप्पियां दे दी, वो सब ठीक है, अब होश में आते ही आधी शादी कर ली। मुझे ऐसा क्यों लगने लगा है कि इन दस दिनों में साई की हो ना हो पर आपकी शादी जरूर होगी।
अरे अपना डीजे का रहते हुए कौन नागिन डांस
अच्छा है।
Hi guys.
करेगा? पागल हो गया। नमस्ते uncle।
Hi dad.
Hi,
Hello uncle, आने के लिए शुक्रिया।
मैं तुम्हारी शादी में नहीं आ पाऊंगा, बैंगलोर में कुछ काम के लिए आया था, सोचा तुम लोगों से मिलता चलूं। ये Vasu कहाँ है? पुरानी बातों को याद करके तुम लोग आपस में कब तक इस तरह नाराज रहोगे?
बात करने को बचा क्या है अंकल? भाई जैसे दोस्त की माँ की बरसी भूलने की गलती की, माया को दोस्त से ज्यादा इंपॉर्टेंस देने की गलती की, पर गलती सुधारने का मौका तो देते। अगर नहीं सुनता तो फिर बताते, फिर भी नहीं सुनता तो फिर से बताते। सच्ची दोस्ती भटके हुए को भी रास्ता दिखा देती है, पर जो बीच राह में छोड़ जाए उसे क्या कहेंगे? नाराजगी समझ में आती है, लेकिन एक हफ्ता, एक महीना, दो महीना, उससे ज्यादा नहीं। इन चार सालों में हर दिन मैंने इसके वापस आने का इंतजार किया है। माया को खोने के बाद अकेला पड़ गया, पर जितना दर्द माया को खोने का हुआ था, उससे कहीं ज्यादा उस वक्त दोस्त को खोने का हुआ था।
अभी को इस बारे में पता नहीं था।
अगर पता करने की चाह हो तो कुछ भी पता करना मुश्किल नहीं।
ये बस इतना चाहता था कि शादी के बाद तू और माया खुश रहे।
और इसके बिना क्या मैं खुश रह पाऊंगा? ये नहीं सोचा माया से शादी मतलब क्या सब कुछ खत्म? मुझे क्या इसकी जरूरत नहीं थी? माया साथ हो या ना हो, इसकी कमी कोई नहीं भर सकता।
ये तो सोच, ये कितनी दूर से आया भाई।
मुद्दा यह नहीं है कि वो कितनी दूर से आया है, यह है कि वो दिल से कितनी दूर हो चुका है। सॉरी अंकल, आपके लिए मैं फेक बिहेव कर सकता हूं, पर मुझसे ये सब नहीं होगा, क्योंकि मैं मान चुका हूं कि मैं अपना एक दोस्त खो चुका हूं। उम्मीद है आप समझेंगे।
Um, सर क्या हम चलें?
मेरा वॉलेट कहाँ चला गया? यहीं तो रखा था। आ, मेरा वॉलेट खो गया।
ओके,
किसी को मिले तो बता देना प्लीज।
आ, बिल्कुल सर, जरूर।
ठीक है, Thank you.
सारी तैयारियां हो चुकी हैं ना?
आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए मैम, सब अरेंज हो चुका है।
Okay. Hi Vasu.
Hi, wallet खो गया, उसे ही ढूंढ रहा हूँ।
Oh no. Kritika, एक बार रेस्टोरेंट में जाकर ढूंढ के देखो।
ओके।
यही है ना?
अरे हाँ, thanks. ये फोटो।
अरे ये ले, मेरा कार्ड नहीं चल रहा था तो सुबह तेरा वॉलेट ले गया। तू सो रहा था ना इसलिए डिस्टर्ब नहीं किया। अरे कौशिक, वो सारा सामान मंगा ले।
फिर ये किसका है? ओह, Vasu जिस लड़की की बात कर रहा था, तुम्हारे पास भी उसी की फोटो है ना?
हम्म।
तुम दोनों एक ही लड़की से प्यार कर बैठे, पर वो लड़की वासु से प्यार करती थी।
हाँ।
तो फिर तुम फिर तुम किसको? एक आखिरी सवाल पूछूं प्लीज?
पूछो।
क्या वासु का उदास चेहरा उसी लड़की की वजह से?
आदमी के सक्सेस के पीछे औरत का हाथ हो ना हो, पर उसकी ऐसी शक्ल के पीछे औरत का हाथ जरूर होता है।
<laughs> आ, आपकी शादी नहीं हुई क्या?
नहीं जनाब, मेरी शादी नहीं हुई है, पर ऐसा लगता है तुम्हारे दस बारह बच्चे जरूर हैं।
आ, ओ हम्म
हाँ।
ए धोनी जूनियर, बैठ दे।
अरे नहीं ना अंकल, मुझे बैटिंग करनी है।
क्या बोला? अरे देना यार, तू जा जाके पीछे फील्डिंग कर। ए अभी क्रिकेट खेलेगा क्या? ए कौशिक, अरे एकड़े ये
हाँ, हम्म आ रहा हूँ भाई। छोटे,
ये चार तेरे टीम में, वो चार मेरे टीम में।
हाँ हम्म ठीक है, सिक्का निकाल बेटा, मेरी टीम में।
चल टॉस उड़ाते हैं।
हाँ टेल्स, हाँ टेल्स आया, मेरी बैटिंग।
रुक रुक रुक, कॉइन ठीक से गिरा नहीं।
ओए घुसा मार के दांत तोड़ दूंगा, बैठ दे।
थम रे। हम्म, अगर तू मर्द है, एक ही बाप का बेटा है, और अगर तेरे बम में दम है ना तो बैटिंग माला दे।
हम्म चल ठीक है जा। ओए बॉल डाल।
हाँ टाकरे।
अरे क्या हुआ अंकल, क्यों रुक गए?
अपन प्रोफेशनल बैट्समैन है।
ओए ठीक से खड़ा हो जा।
छोटे थोड़ा पीछे खड़ा हो जा, नहीं तो फटका बैठा ना तो तू भी बाउंड्री के बाहर।
कोई बात नहीं अंकल, खेलो तो सही।
पाव किलो कोमड़ी येऊ दे।
अरे क्या हो गया, टांग फिसल गई क्या? घास खा के मानेगा? चल उठ जा। पता नहीं किस गलतफहमी में जीते हैं।
प्रोफेशनल बैट्समैन थे ना, क्या हुआ अभी? हाँ?
ओ बोल बच्चन, मुंह से नहीं हाथ से खेल, बैट से, बैट से।
और खेलना है क्या?
अबे घूर क्या रहा है, खेलना।
डर गए डर गए।
अरे नहीं यार नहीं, पेट में दर्द हो रहा है।
बैट्समैन, अंडा आम डालू क्या? वो तो खेल पाओगे ना?
ताज़ा हवा खाने से दिमाग शांत रहता है।
हाँ बेटा सही कहा।
मौसम भी बहुत अच्छा है।
मैगी।
हाँ?
जल्दी जल्दी भागो भागो, दादाजी का नारियल भागो भागो, जल्दी जल्दी।
अबे जल्दी कर जल्दी कर।
Are you okay?
हाँ।
ए, इसे कुछ नहीं हुआ, ये ठीक है।
हम्म।
हम्म? अच्छा हुआ बैट अंकल जी की गोद में गिरा।
ऊपर देखना भाऊ, पहले तो सर पे गिरा, फिर गोद में गिरा।
Oh no no, uncle जी, अंकल जी आप ठीक है?
इन्हें क्या हुआ?
तो क्या होगा?
अंकल जी
मुझे लगा बैट मैगी को लग जाएगी।
अरे मुझे उतनी दूर से क्लियरली दिखाई दे रहा था कि बैट बुड्ढे के सर में गिरने वाला है, और तू इधर खड़ा रह के देख नहीं पाया।
ए, तू इतना सीरियस क्यों हो रहा है?
बुड्ढा टपक गया तो?
ओह, पुलिस केस होगा।
वो तो चलेगा, लेकिन फाफड़े का टॉर्चर बर्दाश्त नहीं होगा। लगीन करना ही उसके लाइफ का मकसद है।
बस हमारे पप्पा जी को कुछ नहीं होना चाहिए।
टेंशन मत लो, सब ठीक हो जाएगा। है
तेरे खानदान में कभी किसी ने क्रिकेट खेला है क्या? छोटे छोटे बच्चे तेरे से अच्छे प्लेयर हैं। बैट को बॉल की तरह फेंकने की क्या जरूरत थी? बैट हवा में उड़ा के अपने आप को गांगुली साबित करना चाहता था। तू दोस्त है इसलिए, वरना उसी बैट से तुझे तो मैं... अगर मेरे दादाजी की याददाश्त चली गई ना तो तेरा दिमाग निकाल के क्रिकेट खेलूंगा, याद रखना।
सब मेरी वजह से हुआ। क्या करूं? उन्हें बचा लो।
क्या हुआ?
अगर अंकल जी को कुछ हो गया तो?
ओह, अपने अंकल के बारे में सोच रही हो?
नहीं नहीं, अपने अंकल की बात नहीं कर रही।
हुँ?
वो तो इस दुनिया को छोड़कर कब के चले गए। मेरी शादी को लेकर आए दिन मुझे कोसते रहते थे। अच्छे हुए चले गए, मेरी बैड लक भी ठीक हो गई। पर अगर इस अंकल को कुछ हुआ तो ये शादी टूट जाएगी, और अगर शादी टूट गई तो मैं तो रास्ते पर आ जाऊंगी, मैं बर्बाद हो जाऊंगी। मार्केट से मैंने पैसे लिए हैं, अगर शादी टूट गई तो सारे पैसे डूब जाएंगे, साथ साथ मैं भी।
हम उनसे मांग लेंगे।
सारे पैकेजेस नॉन रिफंडेबल हैं।
टेंशन मत लो, कुछ हुआ तो पैसा मैं दूंगा।
हाँ, तुम पैसे दोगे? आ, फिर ठीक है, मैं इंटरेस्ट के साथ पैसे वापस कर दूंगी। सॉरी, दिमाग काम नहीं कर रहा।
Don't worry, it'll be okay.
नहीं, थोड़ी देर रुक जाओ ना, तुम होगे तो मुझे हिम्मत मिलेगी।
Don't worry, tension लेने की जरूरत नहीं है, एक हफ्ते में ठीक हो जाएंगे। अरे Vasu, तुम?
मैम, अंकल जी बिल्कुल ठीक हैं, टेंशन की कोई बात नहीं।
तुम यहाँ कैसे?
मेरे हस्बैंड यहीं के हैं। He is also a doctor. वो अपने गांव के लोगों की सेवा करना चाहते हैं, इसलिए मैं उनके साथ अक्सर यहाँ पर आती हूँ।
हस्बैंड इंटरनेट से डाउनलोड किया क्या? शादी में तो बुलाया।
तुझे बुलाने के लिए क्या दूसरी बार शादी करेगी?
तुमने कब बुलाया?
मैंने याद किया, लेकिन तुम्हारा पता नहीं था ना तो।
कोई बात नहीं, मैं आ जाऊंगी। शादी कब है?
इस फ्राइडे को।
ये कौन है?
मैगी।
एक्चुअली मेरा नाम मेघना है, लोग मुझे मैगी बुलाते हैं। Wedding planner.
ओह, मिलकर अच्छा लगा। ओके, शादी में मिलते हैं। बाय अभी।
Bye
bye Vasu.
Bye.
एक लड़की, अभी और Vasu. अभी दोस्ती में और लोचा नहीं होना मांगता है।
He is very naughty, huh? जरा इसे एक मिनट पकड़ो ना।
कितना क्यूट है।
Dirty dog.
तू हशे कुतरो।
तारी असली हिम्मत, एक कुतरा के लिए मारे डिकरा को मारा।
वो कुतरा नहीं है, वो जूस है।
कुटला जूस? ऑरेंज जूस के मैंगो जूस?
ए, तेरा जूस बना दूंगी मैं, समझा?
ओ ऐसा।
बचपन में मेरे लड़के को कुत्ते ने काटा था, पेट में बारह इंजेक्शन लगाने पड़े।
सो सोलह मम्मी। एक्चुअली मुझे डॉग से एलर्जी है तो।
वो डॉग नहीं, वो जूस है।
तो फिर शादी के बाद तू इस जूस को लेकर हमारा जूस बनाएगी?
हाँ, जूस मेरे साथ ही रहेगा, मेरे साथ ही खाएगा और मेरे साथ ही सोएगा।
तो मेरे लड़के के साथ क्या करेगी? जूस के साथ शादी कर ले।
तुम्हारे बेटे से तो अच्छा मैं उससे शादी कर लूंगी।
हाँ? क्या कहा? मेरा लड़का लाखों में एक है।
ए, शट अप,
तू शट अप, मुंह बंद कर। अरे खुद को देख, खुद को समझती है हिम्मत तो देखो,
आप क्या बात कर रही हैं? ऐसी कोई बात नहीं।
नहीं, नहीं, वो तो एडजस्टमेंट हो जाएगा
लाफा मार दिया, हाथ तोड़ दूंगी तेरा।
सब खामोश हो जाओ और इस बात का जवाब दो, कुत्ता चाहिए या मेरा बेटा?
तुम्हारा दिख रो, मुझे जूस चाहिए।
तो फिर शादी कैंसिल। ले जाओ कुत्ते को। आओ तुम। अरे
अरे रुकिए रुकिए मैडम, हमारी पेमेंट
लो, लग गई।
हेलो।
अरे अभी फाफड़े को जलेबी नहीं मिली।
मतलब?
अरे मतलब शादी कैंसिल हो गई।
तू कहाँ है?
मैं और काउटिया घर के लिए निकल चुके हैं।
और Vasu?
अरे वो फाफड़े के साथ रुका है।
तुम दोनों अभी रिजॉर्ट आ जाओ।
अरे, अरे लेकिन टिकट बुक
जो कह रहा हूँ वो करो।
मुझे लगा था ये शादी ऐसी होगी कि हमें दस और शादियों का काम मिल जाएगा, लेकिन एक कुत्ते की वजह से आगे की दस शादियां भी रुक गई। मैं तो शुरुआत से ही कह रही थी कि ज्यादा उधारी मत लो, पर आपको तो रोज के काम के लिए चार बोतल वोडका चाहिए। क्या कहा था? पुदीने की चटनी, टमाटर की चटनी, नारियल, खजूर, हरी चटनी और न जाने क्या क्या। और डोसा तो भूल ही जाओ।
किसका फोन है? बैंक वालों का फोन है क्या?
कंगाली में आटा गीला है तो आपको क्या लगा कोई पेमेंट देने के लिए फोन करेगा?
यहाँ क्या कर रही हो?
सब कुछ बर्बाद हो गया अभी। इस शादी के टूटने से मेरी जिंदगी भी टूट के बिखर गई।
मेरे साथ आओ। असिस्टेंट, बॉस को लेकर आओ।
नहीं, प्लीज।
चलो मैम, चलो।
तेरे घर वाले कहाँ हैं?
हम्म, आधे जंगल में जा रहे हैं, आधे बेहोश पड़े हैं। तू क्यों होश में बैठा है? सत्या के साथ चला जाना।
ऐसे कैसे तुझे अकेले छोड़कर चला जाऊं? पीने के लिए कोई तो साथ होना चाहिए ना।
माफ कर दे यार, तुम इसे इस हालत में छोड़कर जा रहे थे। वैसे भी ऑफिस से छुट्टी लेकर आए हो ना। फाफड़े का चेहरा रसगुल्ला नहीं हो जाता तब तक कोई नहीं जाएगा।
लव you भाई, मेरा भाई। लड़की शादी किए बिना चली गई तो क्या हुआ, मेरे पास दोस्त है अनमोल रतन। अब सुन, दुनिया गई तेल लेने, यहाँ आए तो अब हम जलसा करके ही जाएंगे, पार्टी करते रहेंगे चाहे दिन हो या रात हो। है? पापा पैसा ट्रांसफर करो।
पापा?
मैं रोकड़ा लेके आता हूँ।
लगता है हमारी पेमेंट मिलने वाली है।
साई बहुत नसीब वाला है।
क्यों, उसकी शादी नहीं हुई इसलिए?
नहीं, उसके पास तुम्हारे जैसा दोस्त है।
मैंने क्या किया?
तुमने उसके लिए सबको वापस बुला लिया।
तुम्हें भी ऐसा ही लगता है? मैंने सबको वापस किसके लिए बुलाया पता है? वासु के लिए।
वासु के लिए?
साई का क्या है, दो दिन अपसेट रहेगा और तीसरे दिन फिट एंड फाइन। पर वासु ऐसा नहीं है, उसे थोड़ा और वक्त लगेगा।
तुम वासु के बारे में कितना सोचते हो?
आखिर वो मेरा दोस्त जो है।
क्या मैं ट्राई करके देखूं?
क्या ट्राई करोगी?
अरे मैं बात करूं उससे।
वो किसी की बात नहीं सुनेगा, और जब तक मैं उसे मना ना लूं मैं नहीं जाऊंगा।
इसका मतलब तुम लोगों की बातचीत अगर शुरू हो गई तो तुम वापस यू के चले जाओगे?
क्यों?
आ, नहीं, बस ऐसे ही पूछा।
अगर तुम कहोगी तो चला जाऊंगा, ना कहोगी तो रुक जाऊंगा, तुम्हारी मर्जी। ए, मजाक कर रहा था। ए, मैगी, it's okay. Satya किसका इंतजार है यार, खोलना।
मणिरत्नम के फिल्म का सेट लग रहा है।
हम्म।
अरे वासु, आज तक उनचास लोगों को बियर पिला चुका हूं और फाफड़े को बियर पिलाने के बाद मेरा हाफ सेंचुरी पूरा।
अरे अरे नहीं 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 पीता हूँ भाई।
अरे हम भी बचपन में दूध ही पीते थे, लेकिन बड़ा होते ही गम भुलाने को बियर पीना पड़ता है।
नहीं नहीं, अरे न, न।
आ, घे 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 घे। आ, आ।
अगर ये नहीं होता तो तुम लोग भाग जाते ना, सच बताना।
ऐसी बात नहीं है मित्रा।
ये दोनों पक्के दोस्त हैं, बोले कि ऐसे टाइम पे मुझे छोड़ना नहीं चाहिए।
नहीं सुधरेगा।
ये गुर्दा और ये फेफड़ा है मेरा, पर अभी दुश्मनी निभा रहे हैं। दारू पिला दी।
पहली बार पी रहा ना, चढ़ गई है, थोड़ा और पिला और चुप करा।
अरे इसने क्या गलत बोला?
अरे तू,
तू जाके बात कर ले।
अरे अभी जाके बात करना भाई, नाम अभी रखा है तो काम भी अभी करना भाई। यही अपनी दोस्ती, यही अपना प्यार।
अरे एक बार बात तो कर, हम सब लोग के लिए करना,
जा बात कर ले मेरे यार,
अरे कर ले
लाजो नको।
जा।
भाई।
ए वासु, कल सुबह कब निकलना है? बस हो गया, खुश? मुझे बात करने का मन नहीं करता, इसके सामने चुपचाप बैठकर मजा आता है मुझे। जब भी बात करने की कोशिश करता हूं ये अपना मुंह फेर लेता है। कुछ भी पूछने जाऊं तो देखा। ए, तुझसे बात कर रहा हूं मैं। तूने कहा था ना दोस्त हर गलती माफ करता है, तो अब तुझे सुनना पड़ेगा।
जिस तरह मेरे जाने के बाद तू मेरे आने का इंतजार करता रहा, मैं भी वहां जाने के बाद तेरे कॉल का इंतजार करता रहा। वापस ना आना मेरी जिद थी और मुझे ना बुलाना तेरी।
अरे लेकिन उसको पता नहीं था तू किधर है।
जिसे पता करना है वो कहीं से भी पता कर सकता है, यही कहा था ना इसने। तुझे लगता है कि मेरे रोने से माया वापस आएगी? तो मैं भी तेरे साथ बैठकर रोता हूं। उसके चले जाने का दुख और मेरे ना आने का गम, और कितने दिन यार, पूरे चार साल हो गए, इतना काफी नहीं है? ठीक है, सब मेरी गलती थी, सॉरी। मन नहीं भरा, आजा मार मुझे, चाहे तो डांट ले, इसका क्या सोल्यूशन है तू बता, मगर ऐसे चुप रहकर मुझे टॉर्चर मत कर। अगर उस दिन रम्या यू के में नहीं मिलते तो मुझे पता ही नहीं चलता यहां क्या हुआ। पता होता तो क्या मैं नहीं आता? इतना गिरा हुआ समझा है क्या मुझे? इससे तो अच्छा मैं वहीं रह जाता, कम से कम ये उम्मीद तो रहती कि वापस आऊंगा तो दोस्त बनकर रहेंगे। यहां आकर गलती कर दी मैंने।
कोई नहीं जाएगा, कोई आगे नहीं जाएगा।
यहाँ क्या चल रहा है?
रोज की नौटंकी है। ये सारे यहाँ के लोकल ड्राइवर्स हैं। ये जबरदस्ती यहाँ आने वाले टूरिस्ट को ये अपनी गाड़ी हायर करने के लिए कहते हैं।
ए गाड़ी पीछे ले, ए, ए, चल चल चल, गाड़ी पीछे ले।
कोई बात नहीं, अब मैं देखती हूँ।
चल रहे, गाड़ी साइड में लगा है। ए तू पीछे लगा, चल।
ओए, क्या नाटक है यहाँ?
अपन की मर्जी,
हाँ? ये रोड तेरे बाप की है क्या?
अपन के दादा का है, तू जाके तो दिखा।
हम तो इसी रास्ते से जाएंगे। क्या? चल हटा इसे।
ए हाथ मत लगा, चल निकल।
हाँ? अरे तू यहाँ का दादा है क्या? क्या करेगा?
अरे जाना।
मैं नहीं कहीं जाऊंगी। रास्ता खोल।
ए हीरोइन चल निकलना भी।
शर्म नहीं आती तुझे? लड़की को हाथ लगाता है?
ए चल।
तेरी हिम्मत कैसे हुई मुझे हाथ लगाने की? हाँ इडियट।
ए दिमाग मत हटा, छोकरी समझ के छोड़ दिया ला तेरे को।
हाँ? हाँ?
Ah!
मेरे दोस्त को मारता है। तुझसे मिलने के बाद रमिया ने मुझे फोन किया था। मैं जानता था तू आएगा, इसलिए मैं भी आ गया।
हम्म
फोन दे अपना फोन,
हम्म हम्म नेटवर्क नहीं है, किसको कर रहा है?
तेरी होने वाली को।
हैं? नहीं भाई, लोचा हो जाएगा भाई, पहले ही मैं थप्पड़ खा चुका हूँ।
हेलो।
हाँ अब
तेरे दिल में उसके लिए जगह है तो एक बार उससे बात कर ले।
आ, हेलो सृष्टि, एक्चुअली उस दिन पेट में गैस हो गई थी और एसिडिटी भी थी, लेकिन डॉग से डरने वाली बात सच थी।
वो तो
फिर तुमने मुझे थप्पड़ मारा तो मेरे मम्मी पापा भी भड़क गए और बोल दिया कि शादी गई तेल लगाने। और मैं जानता हूँ कि इस बात का सबसे ज्यादा दुख तुम्हें हुआ है और सौ ग्राम दुख मुझे भी हुआ है, पर तुम और तुम्हारा जूस बचपन के दोस्त हो, इसके लिए बड़ा वाला sorry.
A I am so sorry, मुझे लाफा नहीं मारना चाहिए था।
<laughs> तुम्हारे डॉगी का नाम जूस है ना, और मैं एक डॉगी लाऊंगा जिसका नाम रखूंगा शरबत, फिर दोनों का मिलन करा के कॉकटेल बना देंगे। लेकिन जो होता है अच्छे के लिए होता है। ठीक है, मेरी किस्मत खराब है। Okay bye.
ए, हम लोग लगन कर ले।
क्या शादी कर लें? लेकिन सबको बुलाएंगे कैसे? घर वाले, बाहर वाले, स्कूल वाले।
एक बार मंगलसूत्र पहना दोगे ना तो समझो हो जाएगी शादी। फिर जिसे आना हो आए, वरना व्हाट्सएप पे सब विश भेज देंगे। चल शे।
यस, लॉक कर दो। अरे शहनाई की पिपुड़ी बजने वाली है। Thank you भाई।
अरे मुझे मत बोल, इसे बोल।
लेकिन ये आया तेरी वजह से ना।
फाफड़े को जलेबी मिल गई।
गोलू गोलू जलेबी।
हाँ, मंगलवार को मंगलसूत्र, वाह वाह। कल बुधवार को क्या पहनाऊंगा हैं?
पंडित जी जल्दी करो।
हाँ, एसी चालू करके आया हूँ।
हो गया इसका फाफड़े का।
मैं बहुत खुश हूँ।
फाफड़े अब उसका डॉगी संभाल।
एक और डॉगी लेके उनकी जोड़ी अलग और हमारी जोड़ी अलग।
अच्छे से संभाल।
हनीमून मनाएंगे भाई। लगता है तेरी शादी के कार्ड भी छपने वाले हैं।
शादी बहुत बढ़िया हुई।
हाँ।
मैं बहुत खुश हूँ Vasu. मुझे लगा नहीं था हम फिर से मिलेंगे।
अरे छगन भाई, लगन में तो बहुत खर्चा किया है।
अच्छा हुआ अभी आ गया। शहर से शिफ्ट होते वक्त माया की कुछ चीजें मेरे पास थी तो सोचा लगे हाथ तुम्हें दे दूं।
Thanks.
अपना ख्याल रखना, चलती हूँ।
बाय।
ये बिल्कुल सही वक्त है मैडम। लोहा गरम है, हथौड़ा मार ही दो, कहीं ऐसा ना हो वो हाथ से निकल जाए। प्रपोज कर ही दो।
लड़की थोड़ी ना इतनी बेशर्म हो सकती है।
ओ अच्छा, उस दिन तो लड़की ने ही रिंग पहनाई थी ना, याद आया? वो जमाना गया जब लड़के प्रपोज किया करते थे। अब वक्त बदल चुका है और लड़कियां मॉडर्न हो चुकी हैं। ज्यादा मत सोचो।
अगर ना कह दिया तो?
हाँ, मैम मैंने तो आपको पहले ही कहा था, इनकी शादी हो ना हो पर आपकी शादी जरूर होगी।
जब फाफड़े ने होने वाली बीवी से थप्पड़ खाया तो मुझे लगा था कि फाफड़ा जिंदगी भर कुंवारा। हाँ समझ गया समझ गया, ज्यादा बोला।
मैं अभी आता हूँ।
यार ये मेघना कहाँ है, दिखाई नहीं दे रही, कहाँ गई?
अरे मुझे क्या पता।
कल तो निकलना है ना अपने को।
मुझे ही कुछ करना पड़ेगा। हाँ।
हाय, तुम्हारे बारे में ही सोच रहा था और तुम्हारा मैसेज आ।
मैं अपनी फैमिली को बहुत तवज्जो देती हूँ। मैं और मेरा काम, यही मेरी दुनिया है। इसके अलावा मुझे कभी नहीं लगा मेरे पास कुछ और है। फर्स्ट टाइम हम जब किसी को मिलते हैं और वो अच्छा लगता है तो दोबारा मिलने का मन करता है, और हर वक्त हम उससे मिलने के बहाने ढूंढते हैं। जब तुम्हें पहली बार देखा तो मुझे ऐसा ही लगा।
अरे अभी सॉरी डिस्टर्ब तो नहीं किया ना?
हाँ?
वो ज़रूरी काम है। Vasu तेरे को बुला रहा है, चलना।
कोई मसला नहीं, it's okay.
Sorry, कल सुबह बात करेंगे।
हम्म, ठीक है।
ओके
तेरे को बुरा तो नहीं लगा ना बीच में ही आ गया? अच्छा चल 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 लौकर चल।
Hi, two zero seven में कनेक्ट करेंगे प्लीज? Thanks. अभी?
मैं सत्या बात कर रहा हूँ।
आ, मुझे अभी से बात करनी है।
अभी यहाँ नहीं है, वो चला गया।
चला गया? कब?
यही लगभग दस मिनट पहले।
क्या हुआ मैम?
वो चला गया कृतिका।
लेकिन उसने तो कहा था वो सुबह आपसे बात करेगा।
कहाँ गया वो? देख सतीश, गुस्सा मत दिला।
अरे मुझे नहीं पता, अर्जेंट कॉल आया था तो चला गया।
झूठ बोल के गुस्सा मत दिला।
गुस्सा सिर्फ तेरे को नहीं आता है, मेरे को भी आता है।
किस बात पर?
किस बात पर? माया के लिए आपस में लड़ने के बाद पांच साल लग गए तुम्हें दोस्त बनने में। अब फिर से किसी लड़की के लिए लड़ोगे तो क्या होगा? तू बोतल फेंक कर चला जाएगा और वो फ्लाइट पकड़ कर निकल जाएगा। तेरे को कैसा लगेगा नहीं पता, पर मेरे को नहीं जमेगा। इसलिए हमने अभी को बोल दिया कि तू उससे प्यार करता है।
अबे कौन सी लड़की?
वासु, हम जानते हैं कि तू मैगी को कितना चाहता है।
कौन बोला कि मैं उसे चाहता हूँ बेवड़े?
अरे तुम दोनों का कितना बनता है।
अरे तो क्या, तेरे मन में जो आएगा वो सोचेगा। जैसे तू मेरा दोस्त है वैसे ही मेघना है। सच कहो मेघना, जब से हम आए हैं उसके बाद से लेकर आज तक तुम्हें कभी भी ऐसा लगा कि मैं तुमसे प्यार करता हूं? देख लिया, तुम अभी से प्यार करती हो ना?
अरे क्या स्पीड है यार, मेरे पहुंचने से पहले ही तुम सब आ गए। ऑफिस से अर्जेंट कॉल आ गया था, जाना होगा। पता था तू जाने नहीं देगा, सोचा पहुंच के कॉल करूंगा।
वो लड़का जो छह साल की उम्र में अपना सब कुछ छोड़कर साइकिल चलाते हुए मेरे पास आया, वो ऑफिस के बुलावे पे मुझे छोड़ देगा?
ऐसी बात नहीं है।
कैसी बात है, मुझे पता है। एक बात पूछूं तो सच बोलेगा? माया किससे प्यार करती थी?
मेरे जिगरी दोस्त को, तुझे।
पर सच क्या है मैं बताऊं? ये डायरी किसकी है? माया की? अभी?
जिसके बारे में मैं हमेशा सोचती हूँ उसी ने मुझे ये डायरी दी, इसलिए उसके बारे में लिख रही हूँ। ऐसा लगता है मेरी उम्मीदों को नए पंख मिल गए हों। अभी वो मेरी हर बात को तवज्जो देता था। कहीं वो मेरी बात को समझता भी है या नहीं? फिर मुझे पता चला मुझे समझाना उसके लिए बहुत आसान है। पहली बार ऐसा कोई मिला जिससे अपने दिल की बात कर सकती हूँ। उसने मेरा हाथ थामा और मुझे अपने साथ ले गया। मुझे इतना कहना है कि मैं अभी को बहुत चाहती हूँ, लेकिन तभी पता चला अभी और वासु दोनों बेस्ट फ्रेंड्स हैं और वासु भी मुझे चाहता है। जो बात मुझे अभी को बतानी थी वो तो मेरे दिल में ही रह गई। अगर मैं अपने सपनों को जी रही थी तो उसे मुमकिन किया सिर्फ अभी ने। इसलिए मैं उसे मिलकर अपने दिल की बात बताना चाहती थी, प्यार का इजहार करना चाहती थी। अभी?
माया, क्या हम मिल सकते हैं?
हाँ ज़रूर। हे, पता है मैं तुमसे मिलना चाहती थी और तुमने कॉल कर दिया। तुम जानते थे क्या? मॉम डैड ने कॉल किया था। कॉन्सर्ट वीडियो देखकर कहा, we are so proud of you Maya. Thank you so much Abhi. Actually जिस दिन तुम दोनों ने मुझे प्रपोज किया था मैं उसी दिन बताना चाहती थी कि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ, मगर वासु भी मुझसे इतना प्यार करता है, ये जब मुझे पता चला तो उसे ना बोलकर उसका दिल दुखाना मुझे ठीक नहीं लगा। मगर जितनी देर हो रही है वासु की उम्मीद उतनी ही बढ़ती जा रही है। अगर अब मैं उसे मना करूं तो उसके दिल को और सदमा लगेगा। क्या मैंने गलती कर दी अभी उस दिन खामोश रहकर? तुम वासु को मुझसे अच्छी तरह जानते हो, अब तुम ही उससे बात करो।
Vasu बहुत सेंसिटिव है माया, इमोशनल टाइप का है। हम दोनों में एक ही फर्क है, अगर मुझे कोई चीज़ नहीं मिलती तो मैं उसे भुलाकर आगे बढ़ता हूं, पर वो वहीं रुक जाता है। जब उसने तुम्हारे बारे में बताया तो मैंने सोचा मैं उससे झूठ नहीं कहूंगा, सच बता दूंगा। पर मैं ये नहीं जानता था वो तुम्हारे बारे में इतना सीरियस है। गलती तुम्हारी नहीं है माया, मेरी है। उसकी खुशी पर आंच आए मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। और अब ये जानते हुए कि तुम ही उसकी खुशी हो, हम दोनों, ये मुझसे नहीं होगा माया। तुम हाँ कहो या ना कहो, मेरा फ्यूचर चाहे जो भी हो, मैंने कहा था you'll always be a part of my life. पर वो सोचता है तुम ही उसका फ्यूचर हो। माया, जैसे मैं उसे समझता हूं, जैसे तुम मुझे समझती हो, कोई और नहीं समझ पाएगा।
अच्छा, तुम चाहते हो कि मैं इस रिलेशनशिप को भूल जाऊं और अपनी जिंदगी जीऊं, है ना? तुम्हारा ये आखिरी फैसला है तो तुमने डिसाइड कर लिया ना? तो यही कहने के लिए तुमने मुझे बुलाया था?
माया, Vasu एक अच्छा इंसान।
अभी प्लीज, Vasu अच्छा इंसान है, वो सबका ख्याल रखता है। जो भी उससे शादी करेगी वो बहुत लकी होगी, ये मैं जानती हूँ। पर एक बात बताऊं, ये सब जानने के लिए मैं यहाँ नहीं आई हूँ। अगर हम हमारे बारे में जरा सोचेंगे, क्या तभी तुम्हारा फैसला नहीं बदलेगा? जब कोई लड़की किसी से प्यार करती है तो वो उसके लिए सबसे लड़ सकती है, मगर जब प्यार करने वाला ही ठुकरा दे तो उससे बहस करना ही बेकार है। जैसा लोगों ने चाहा हमेशा मैंने वैसा ही किया। तुमने कहा था मुझे अपनी जिंदगी जीनी चाहिए, मगर आज से तुम्हारे हिसाब से जीनी पड़ेगी। अच्छी बात है अभी, लेकिन एक बात सच है, मैं तुम्हें इतना चाहती हूँ कि मैं तुम्हारी खुशी के लिए तुम्हें भी छोड़ सकती हूँ। तुमने कहा था ना, जो तुमसे प्यार करे वो वो तुम्हारे लिए रोए, है ना?
Thanks अभी।
वो मेरा दोस्त है माया।
क्या वो अपने प्यार से भी बढ़कर है?
बचपन में कोई पूछता माँ पापा में ज्यादा कौन पसंद है, तो मैं सोचकर कहता कि माँ पसंद है। अब जो तुमने पूछा उसके लिए मुझे सोचना भी नहीं पड़ा। वासु से बढ़कर मेरे लिए कोई नहीं।
आज के बाद तुम एक दोस्त की तरह सिंपल रह सकते हो, मगर जब तक तुम मेरी आंखों के सामने रहोगे तो मेरे लिए दोस्त की तरह सिंपल रहना भी मुश्किल हो जाएगा। अभी मैं तुम्हें नहीं भूल सकती। वासु के लिए उसने मुझे छोड़ दिया, मगर वासु ने मुझे समझा। अभी के जाने के बाद कुछ दिन बहुत मुश्किल से गुजरे। उसके बाद वासु का प्यार, उसकी सिंसेरिटी, उसकी केयरिंग ने मेरे दर्द को भुला दिया। दोनों फैमिलीज बहुत खुश हैं। एक महीने में शादी भी होने वाली है। अब सब कुछ ठीक है, मगर एक सवाल हर पल मुझे परेशान करता रहेगा। मैं अभी को पसंद करती थी, क्या ये बात मुझे वासु को बतानी चाहिए या नहीं?
बचपन से लेकर आज तक दोस्ती निभाने में तूने कभी कमी नहीं की। क्यों बे? तू क्या बहुत बड़ा देवता है जो हर बार कुर्बानी देकर दोस्ती निभाएगा? मुझे एक भी मौका नहीं देगा? माया की डायरी में मेरी जगह सिर्फ आखिरी दो लाइनों में थी, और तू चाहता है कि एक बार फिर से मैं किसी लड़की की जिंदगी में सिर्फ दो लाइनें बन के रह जाऊं? तुझे नहीं लगता तू गलत कर रहा है?
तेरे लिए जितना भी करूं कम ही लगता है, लेकिन गलत नहीं।
अगले जन्म में फिर से मेरा दोस्त बनना, यह जन्म काफी नहीं है। सत्या ने बिना सोचे समझे कुछ भी बोल दिया। मैं इससे प्यार नहीं करता, उल्टा ये तुझे पसंद करती है।
किसने कहा पसंद करती हूँ? इस गलतफहमी में मत रहो। वैसे भी मैं उसके बारे में क्यों सोचूं जो मुझे अकेला छोड़ के जा रहा था।
क्या यार, ये क्या बोल रही हो? पहले आंखों में आंखें डालना, फिर रिंग पहनाना, यू के जाने से रोकना, वो सब क्या था?
चार बोतल का असर।
तुम भी शुरू हो गए वासु।